हेलो एवरीवन, हेलो एवरीवन, क्या आपको मेरा हाथ दिखाई दे रहा है? अगर आपको हाथ दिखाई दे रहा है तो मैं भी तो आ गया हूं। हेलो बच्चों, मैं हूं आकाश, आप सभी का दोस्त, आप सभी का यार, आप सभी का भाई। एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका PhysicsWallah के इस यूट्यूब चैनल पर टेंथ बोर्ड बूस्टर, जहां पर आपको पढ़ाया जाएगा पूरा सिलेबस फ्री, वो भी हिंदी में। बहुत से बच्चों की शिकायत, बहुत से बच्चों की दिक्कत होती है कि भाई कैसे पढ़े, कहां से पढ़े, हिंदी का मटेरियल अवेलेबल नहीं है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए हम आपके लिए लेकर आए हैं बोर्ड बूस्टर का बैच, वो भी बिल्कुल फ्री यूट्यूब पर। तो बच्चों आज एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आपका आकाश, आपका दोस्त, आपका भाई, आप सभी का स्काई सर। तो भाई आज हम पढ़ने के वाले हैं, आज हम पढ़ने वाले एक नया टॉपिक, जिस टॉपिक का नाम है विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। हम आज पढ़ने वाले हैं विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही लॉजिकल टॉपिक है। काफी बच्चे इससे रिलेटेड काफी क्वेश्चन पूछते हैं, काफी दिक्कत होती है बच्चों की। तो मैं आज उम्मीद और आशा करता हूं कि आज की इस क्लास के बाद सारी दिक्कतें, सारी परेशानियां, सब कुछ खत्म हो जाएगा। तो भाई शुरू करते हैं आज की क्लास लेके प्रभु का नाम। तो शुरू करते हैं फुल एनर्जी और एंथुसियाज्म के साथ आज की क्लास। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो भाई ये इस व्यक्ति को तो आप देख ही रहे होंगे, ये व्यक्ति कौन है, ये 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 व्यक्ति को आप दिखाई दे रहा होगा, ये हैंडसम से बंदा कोई और नहीं है, मैं हूं, मैं हूं आकाश। आप सभी बहुत अच्छी तरह से मुझे जानते ही हैं। और आज हम पढ़ने वाले हैं विद्युत धारा का चुंबक। आज हम कौन कौन से टॉपिक कवर करने वाले हैं भाई, आज कौन कौन, ये चैप्टर जो है ना, ये चैप्टर बहुत अच्छा चैप्टर है, बहुत लेंथी चैप्टर है, बहुत सारी चीजें तैयार लेकर चलता है। भाई आज हम One Shot लेक्चर में सारी चीजों को समझेंगे बहुत आराम से, बहुत पैशनेट होकर, फुल डिटेल के साथ। तो अपनी कमर की पेटियों को बांध कर रखिए, क्योंकि आज हम भरने वाले बहुत लंबी उड़ान। तो भाई सबसे पहले हम पढ़ेंगे क्या, सबसे पहले हम पढ़ेंगे बार मैग्नेट के बारे में। आप बार मैग्नेट के बारे में कुछ बातें जानते ही हैं। उसके बाद हम पढ़ेंगे चुंबकीय रेखाएं, उसके बाद चुंबकीय प्रभाव, उसके बाद विद्युत चुंबकीय प्रेरण और एमसीबी और फ्यूज। कुछ कुछ क्वेश्चन थ्योरेटिकल बेसिस पर आते हैं, कुछ कुछ क्वेश्चन इसमें से न्यूमेरिकल बेसिस पर भी आते हैं। सारे क्वेश्चन हम कवर करेंगे, बस आप पैशनेट होकर वीडियो को देखिएगा। वीडियो को देखना है, देखने का मतलब देखना नहीं है, आप अपने नोट्स प्रिपेयर करिएगा, आप सारी बातें यहाँ पर लिखिएगा, क्योंकि मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि मेरे बच्चों को नोट्स बनाने में कोई दिक्कत ना हो, इसलिए मैं सारी चीज़ें उनको लिख कर दे दूँ। तो भाई इसी के साथ आज का पहला टॉपिक शुरू करते हैं। टॉपिक का नाम है, टॉपिक का नाम है, टॉपिक का नाम है बार मैग्नेट। अब सबसे पहले है बार मैग्नेट। बार मैग्नेट को अंग्रेजी में बार मैग्नेट कहते हैं, हिंदी में अगर शुद्ध हिंदी की बात करें ना, इसे कहा जाता है दंड चुंबक। इसे क्या कहा जाता है बच्चे? दंड चुंबक। क्योंकि एक बार के शेप की होती है, क्योंकि ये स्क्वायर के शेप की होती है, इसलिए इसे बार मैग्नेट कहा जाता है। सबसे पहले चुंबक क्या होती है, सबसे पहले एक मैग्नेट क्या होती है? चुंबक एक ऐसा पदार्थ होता है जो कि दूसरी वस्तु को, चुंबकीय वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करता है। जैसे चुंबक को अगर हम किसी लोहे की वस्तु के पास रखते हैं ना, तो वो चुंबक उस लोहे की वस्तु को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है, अपनी ओर आकर्षित करता है। तो चुंबक एक ऐसा पदार्थ होता है जो कि लोहे की वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करता है। चुंबकीय पदार्थ जैसे कि कुछ नाम भी लिखे हुए मैंने, जैसे लोहा और स्टील की वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करता है। अच्छा, उदाहरण के लिए मान लो मेरे पास एक चुंबक है, मान लो मेरे पास एक चुंबक है भाई, इसके पास मैं ये लोहे के टुकड़े यहाँ पर छोटे छोटे पटक दूं, तो ये चुंबक क्या करेगा, उन लोहे के सारे टुकड़े को अपनी ओर आकर्षित कर देगा। इसके आस, इसके साथ साथ अगर मैं किसी और चुंबक को भी लाकर रखूं यहाँ पर, किसी magnet number one, magnet number two, अगर मैं किसी और चुंबक को भी लाकर रखूं ना इसके पास, तो ये भाई इसको अपनी ओर अट्रैक्ट करने लगा, या फिर रिपेल करने, या फिर आकर्षित करेगा, या फिर प्रतिकर्षित करेगा। कब होगा, कैसे होगा, इसके बारे में हम थोड़ी देर में पढ़ने वाले हैं भाई। तो भाई चुंबक एक ऐसा पदार्थ होता है जो लोह वस्तुओं को, जैसे लोहा, स्टील, इन सारी वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करता है। अब आगे बेटा, है ना। अच्छा, इसके अलावा कोई दंड चुंबक का जो आकार होता है ना, आयताकार होता है। अगर आप दंड चुंबक, अच्छा कॉमनली हमारे स्कूल की लैब में दंड चुंबक उपयोग, उपयोग में होती है। कॉमनली आपके स्कूल की लैब में कौन से आकार की चुंबक उपस्थित होती है, तो वो होती है दंड चुंबक। कौन से आकार की दंड चुंबक, उसे अंग्रेजी में क्या कहते हैं बच्चे, बार मैग्नेट। क्यों होती है अभी थोड़ी देर से बताता हूँ। अब बच्चे किसी भी एक, ये एक, एक स्थायी मैग्नेट होता है, स्थायी मैग्नेट होता है भाई, थोड़ी सी परिभा, थोड़े से शब्दों का अंतर है, ये स्थायी मैग्नेट होता है। अब इसे याद रखना, किसी भी चुंबक के दो ध्रुव होते हैं, किसी भी चुंबक के दो ध्रुव होते हैं, किसी भी चुंबक के अंग्रेजी में गए तो दो पोल्स होते हैं, एक होता है नॉर्थ पोल और एक होता है साउथ पोल, एक होता है नॉर्थ पोल और एक होता है साउथ पोल। जब हम किसी, मान लिए मेरे पास ये दंड चुंबक है, मैं इस दंड चुंबक को एक धागे से लटकाकर छोड़ दूं ऐसे गोल घुमाकर, तो ये चुंबक एक तरफ रुकेगी और दूसरे जिस तरफ इसका, जिस तरह ये हमेशा रुकती है बच्चे उत्तरी दक्षिण ध्रुव के सापेक्ष, पृथ्वी के उत्तरी और दक्षिण ध्रुव के सापेक्ष, जो ध्रुव जो हिस्सा रुकता है नॉर्थ की तरफ, जो हिस्सा रुकता है उत्तर की तरफ, उसे उत्तरी ध्रुव बोला जाता है, जो हिस्सा साउथ की तरफ रुकता है उसे साउथ की तरफ बोला जाता है। इससे हमें पता चलता है कि किसी भी मैग्नेट के कितने पोल्स होते हैं, दो पोल्स। किसी भी मैग्नेट के कितने पोल्स होते हैं बच्चे, दो पोल्स। कितनी मैग्नेट के कितने ध्रुव होते हैं, दो ध्रुव होते हैं, एक होता है उत्तरी ध्रुव, एक होता है दक्षिणी ध्रुव। उत्तरी ध्रुव मतलब नॉर्थ पोल, उत्तरी ध्रुव का मतलब क्या हो गया बच्चे, नॉर्थ पोल, दक्षिणी ध्रुव का मतलब हो गया इसे साउथ पोल। तो इसी वजह से इसे एन और एस से रिप्रेजेंट किया जाता है। कभी भी ऐसी कोई चुंबक मिलना संभव ही नहीं है जो कि नॉर्थ और साउथ के बिना मिले। मतलब आपको अगर चुंबक मिलेगी तो उसके पास नॉर्थ पोल भी होगा और उसके पास साउथ पोल भी होगा। कभी भी ऐसी कोई चुंबक मिल ही नहीं सकती जिसमें नॉर्थ ना हो साउथ ना हो। मतलब हर चुंबक के पास कम से कम दो ध्रुव तो होंगे, कौन कौन से, नॉर्थ एंड साउथ। चलिए भाई इतना क्लियर, आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। अब भाई बार चुंबक के गुण, हम बार चुंबक मतलब जो दंड चुंबक है उससे गुण के बारे में पढ़े। सामान्यतः एक स्थायी चुंबक होता है, सामान्यतः ये एक स्थायी चुंबक होता है ना। इसके पास सारे गुण होते हैं जो किसी चुंबक के पास होना चाहिए, इसके पास सारे गुण होते हैं जो कि चुंबक के पास होना चाहिए। सामान्यतः इसके पास उत्तरी ध्रुव दक्षिण ध्रुव भी होता है, कौन कौन से। अच्छा देखो, ये लोहे के कणों को अपनी ओर आकर्षित करता है, लोहे और स्टील के कणों को अपनी ओर आकर्षित करता है। अब देखिए, मानो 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 मेरे पास एक चुंबक है, ये रहा नॉर्थ पोल, ये रहा साउथ पोल, ये रहा उत्तरी ध्रुव, ये रहा दक्षिण ध्रुव। अब इसके पास में एक और चुंबक को रखूं, इसके पास में एक और चुंबक को रखूं नॉर्थ और साउथ को, तो भाई इस कंडीशन में ये कभी-कभी आकर्षण भी करेगा, कभी-कभी प्रतिकर्षण भी करेगा, कभी-कभी ये आकर्षण भी करेगा, कभी-कभी क्या करेगा, प्रतिकर्षण। जैसे ध्रुव एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं वैसे एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। अब कैसे आकर्षित करते हैं, कैसे प्रतिकर्षित करते हैं? अगर दो सजाती ध्रुव जैसे नॉर्थ नॉर्थ है तो ये क्या हो गया भाई, सजाती ध्रुव। ये क्या होगा बच्चे, सजाती ध्रुव। तो ये अगर सजाती ध्रुव है, साउथ साउथ है, तो ये भी क्या होगा बच्चे, सजाती ध्रुव। तो इस स्थिति में क्या होगा बच्चे, प्रतिकर्षण। इस स्थिति में क्या होगा, रिपल्शन। तो अगर ध्रुव सजाती है ना तो उनके बीच कौन सा होगा, प्रतिकर्षण। अगर ध्रुव विजाती है मतलब अलग अलग है, जैसे एक उत्तरी ध्रुव है एक दक्षिणी ध्रुव है, तो इनके बीच इस स्थिति में होता है बच्चे आकर्षण। इस स्थिति में क्या होता है बच्चे, आकर्षण। तो बच्चे ये क्वेश्चन कई बार अलग अलग बोर्ड में पूछा गया है कि किस स्थिति में चुंबक के ध्रुव के बीच आकर्षण या किस स्थिति में चुंबक के ध्रुव के मध्य प्रतिकर्षण होता है। तो हमें याद रखना है जब ध्रुव सजाती होता है, सजाती मतलब एक जैसे, जैसे नॉर्थ नॉर्थ मतलब उत्तरी उत्तरी, या दक्षिण दक्षिण। तो चुम, दो चुंबक मान लो भाई एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं। ये देखो, ये देखिए आपको, ये देखिए, ये मान लो दो चुंबक हैं, ये जो पेन नोक वाला हिस्सा है ना, इसे मान लेते हैं उत्तरी ध्रुव, ये वाला हिस्सा मान लेते हैं साउथ। तो भाई ये दक्षिणी ध्रुव, ये उत्तरी ध्रुव। अगर मैं यहाँ से कोशिश करूंगा, अगर मैं यहाँ से कोशिश करूंगा दोनों उत्तरी ध्रुव को मिलाने की, तो एक दूसरे को दूर फेंकेंगे। अगर मैं दोनों दक्षिणी ध्रुव को मिलाने की कोशिश करूंगा, एक, दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, दूर फेंकेंगे। लेकिन अगर मैं एक उत्तरी और एक दक्षिणी ध्रुव को दूर करने की कोशिश करूंगा तो एक दूसरे को पास लाएंगे। पास लाना मतलब आकर्षण, दूर ले जाना मतलब प्रतिकर्षण। तो दो चुंबक के सजाती ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं और विजाती ध्रुव एक दूसरे को क्या करते हैं बच्चे, आकर्षित। बात समझ में आई? बात समझ में आई? तो कुछ एग्जाम्पल मैंने दिए हुए हैं टेस्टर मैग्नेट की हेल्प से, जैसे कि नॉर्थ और साउथ एक दूसरे को क्या करेंगे बच्चे, आकर्षित। नॉर्थ और साउथ एक दूसरे को क्या करेंगे बच्चे, आकर्षित। तो देखो इस स्थिति में आकर्षण हो रहा है, इस स्थिति में क्या हो रहा है बच्चे, आकर्षण हो रहा है, ठीक है। और देखो यहां पर दिया हुआ नॉर्थ नॉर्थ, उत्तरी उत्तरी, उत्तरी उत्तरी एक दूसरे को क्या कर रहे हैं बच्चे, प्रतिकर्षण। तो इस स्थिति में क्या हो रहा है बच्चे, प्रतिकर्षण, ठीक है भाई। बातें जमी, बातें जानी, बातें समझी। आकर्षण प्रतिकर्षण कब, ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। अब चुंबकीय क्षेत्र, किसी भी चुंबक के एक ऐसी याद रखना पड़ेगा, चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है, किसी भी चुंबक के चारों ओर का क्षेत्र। मान लो ये एक चुंबक रखी हुई है, नॉर्थ साउथ उसका पोल है, मेरे पास एक लोहे का टुकड़ा है, मैं इसको यहां से एक किलोमीटर दूर रख दूं तो क्या इस चुंबक का उस पर कोई प्रभाव पड़ेगा? नहीं। तो भाई इस चुंबक के आसपास का ऐसा क्षेत्र जहां पर वो लोहे की वस्तुओं और लोहे की वस्तु या किसी दूसरे चुंबक पर अपना प्रभाव डाल सकता है। ये भाई ये लोहे का टुकड़ा है, इसको मैं एक किलोमीटर दूर रख दूं कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर मैं इस लोहे के टुकड़े को यहां रखूंगा ना, तो ये चुंबक इसे अपनी ओर क्या कर लेगी, आकर्षित। ये चुंबक क्या कर लेगी बच्चे, इसे अपनी ओर आकर्षित। तो किसी भी चुंबक को, किसी भी चुंबक के आसपास का वह क्षेत्र जहां पर इसका प्रभाव रहता है वो कहलाता है चुंबकीय क्षेत्र। चुंबकीय क्षेत्र को प्रदर्शित करने के लिए हम इस तरह की बल रेखाओं का उपयोग करते हैं। चुंबकीय क्षेत्र को प्रदर्शित करने के लिए हम इस तरह की बल रेखाओं का उपयोग करते हैं, समझना ध्यान से। तो चुंबक के आसपास का वह क्षेत्र जहां पर हम चुंबक की शक्ति का पता लगाने में सक्षम होते हैं, मतलब चुंबक के आसपास का वह क्षेत्र जहां पर इसका प्रभाव रहता है, जहां पर इसका कुल प्रभाव रहता है, उसे क्या कहा जाता है बच्चे, चुंबकीय क्षेत्र। सुनना समझना बात को ध्यान से, सुनना समझना बात को ध्यान से, एक एक बात आपको समझाई जाएगी। अब बच्चे मान लो ये एक लोहे का टुकड़ा यहां रखा हुआ है, ये रखा हुआ है लोहे का टुकड़ा, तो ये चुंबक इसे अपनी ओर आकर्षित नहीं कर पाएगी क्योंकि इसकी हद से बाहर है, क्योंकि इसकी सीमा से बाहर है। हमें किसी वस्तु को आकर्षित कराने के लिए इसकी सीमा के पास रखना पड़ेगा, तभी तो ये अपनी ओर आकर्षित करेगी, तभी तो अपनी ओर क्या करेगी बच्चे, आकर्षित। अगर हम लोहे के टुकड़ों को लाएं तो चुंबक अपनी ओर आकर्षित कर लेता है, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र में, चुंबकीय क्षेत्र में हमने लोहे के टुकड़ों को रख दिया। याद रखेंगे, नोट्स बनाने में हेल्पफुल रहेंगी सारी बातें। आगे चुंबकीय क्षेत्र जो प्रदर्शित करते हैं हम, चुंबकीय क्षेत्र को प्रदर्शित करने के लिए हम बल रेखाओं का उपयोग करते हैं। चुंबकीय क्षेत्र को प्रदर्शित करने के लिए बल रेखाओं का उपयोग करते हैं बच्चे। सुनना ध्यान से कैसे भाई, एक डायग्राम बनाता हूं छोटू सा एक डायग्राम। मान लो ये एक चुंबक है, मान लो ये एक चुंबक है नॉर्थ से लेकर साउथ तक। अब भाई पहले के टाइम में, बहुत पुरानी बातें हैं ये, पहले के टाइम में चुंबकीय क्षेत्र को प्रदर्शित करने के लिए मैं बल रेखाओं का उपयोग करता था। पहले मैं चुंबकीय क्षेत्र को नापने के लिए, चुंबकीय क्षेत्र के बारे में जानने के लिए किसका उपयोग करता था, बल रेखाओं का। तो चुंबकीय क्षेत्र को समझाने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं बच्चे, बल रेखाओं का उपयोग करते हैं। अच्छा देखें ध्यान से, आगे अच्छा डायग्राम बना सकता हूं मैं, आगे काफी जगह है। तो भाई यहां पर मैं मान लेता हूं यहाँ पर मैं मान लेता हूँ डब्बा बना लेता हूँ भाई, डब्बा मेरे पास है ना, तो ये लो भाई एक डब्बा बना लेता हूँ। कौन से कलर का डब्बा बनाऊँ, व्हाइट कलर का। ये लो भाई, ये बना दी मैंने एक दंड चुंबक। ये मैंने क्या बना दी बच्चों, अब भाई इसके नाम लिख दूं, ये हो गया इसका नॉर्थ पोल, ये हो गया साउथ पोल। अब भाई इसमें से चुंबकत्व, अब चुंबकीय बल रेखा है, चुंबकीय बल रेखाएं काल्पनिक होती हैं। अगर आप एक चुंबक पकड़ो और सोचो ढूंढो चुंबकीय बल रेखा मिल जाए, नहीं होती, क्योंकि हमारी कल्पना है। क्या कल्पना है कि चुंबक के चारों ओर का क्षेत्र होता है, उस क्षेत्र को प्रदर्शित करने के लिए हम चुंबकीय बल रेखाओं का उपयोग करते हैं। ये वास्तव में होती नहीं है, ये वास्तव में होती नहीं है, सिर्फ हम इसकी इमेजिनेशन करते हैं, हम इसकी कल्पना करते हैं ताकि हम चुंबकीय क्षेत्र के कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से जान सकें, अच्छी तरह से समझ सकें, अच्छी तरह से सोच सकें। तो मान लो चुंबकीय क्षेत्र निकलता है नॉर्थ से साउथ की तरफ, चुंबकीय क्षेत्र मान लो क्या वो तो निकलता ही है। चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा होती है वो हमेशा होती है बच्चे नॉर्थ से साउथ की तरफ, उत्तर से दक्षिण की तरफ। कहां होती है बच्चे? उत्तर से दक्षिण की तरफ। याद रखना चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हमेशा क्या होती है बच्चे? उत्तर से दक्षिण की तरफ। अच्छा, चुंबक के अंदर, चुंबक के अंदर इसकी जो दिशा होती है साउथ से नॉर्थ की तरफ, मतलब दक्षिण से उत्तर की तरफ। तो चुंबक के बाहर इसकी जो दिशा होती है वो उत्तर से दक्षिण की तरफ, और चुंबक के अंदर इसकी दिशा, दिशा होती है साउथ से नॉर्थ, है ना, तो दक्षिण से उत्तर की तरफ, याद रखना। अच्छा, अगर हम पूरा ध्यान से देखें तो एक गोल, ये पूरा एक वक्र आकार बना रही है, ये पूरा कैसे बना रही है? वक्र। तो चुंबकीय बल रेखाओं का आकार कैसा होता है? वक्री होता है। चुंबकीय बल रेखाओं का आकार कैसा होता है? वक्री, एक ओवल शेप टाइप का होता है, एक वक्री, एक कर्व शेप होता है, इसे अंग्रेजी में बोलते हैं कर्व शेप। तो चुंबकीय बल रेखाओं का जो आकार होता है ये होता है कर्व शेप। ये किस तरह से होता है बच्चे? कर्व के आकार का, एक वक्र के आकार का। तो चुंबकीय बल रेखाएं बेसिकली, चुंबकीय बल रेखा चुंबक के बाहर दक्षिण से, सॉरी उत्तर से दक्षिण की तरफ बढ़ती है, और चुंबक के अंदर दक्षिण से उत्तर की तरफ बढ़ती है। तो अगर हम पूरा इमेजिन करें इसे तो ये वक्र बना रही है। डायग्राम ऊपर बहुत साफ सुथरा बना हुआ, ये कैसा बना रही है बच्चे? एक वक्र, जिसकी दिशा, जिसकी दिशा बाहर अलग और अंदर अलग, याद रखना बाहर अलग होती है और अंदर अलग होती है। तो चुंबकीय बल रेखाओं की दिशाओं के बारे में समझना है ना, तो पूरी कहानी मैंने लिखी हुई है। अच्छा समझे ध्यान से, अब चुंबकीय बल रेखाएं बेसिकली बनाई क्यों गई? चुंबकीय बल रेखाएं बेसिकली बनाई, सुनना ध्यान से, चुंबकीय बल रेखाएं, अब आपको बातें समझ आई होंगी कि भाई ये ध्रुव है नॉर्थ, ये ध्रुव है साउथ, ये उत्तरी ध्रुव है दक्षिण। चुंबकीय बल रेखाएं नॉर्थ से निकल रही हैं और चुंबकीय बल रेखाएं साउथ में जा रही हैं। चुंबकीय बल रेखाएं उत्तर से निकल रही हैं और कहां जा रही हैं? दक्षिण के अंदर। अब समझे ध्यान से, ये कुछ इस तरह का आकार बनाती हैं, उस तरह का क्या बनाती हैं? आकार। अब भाई चुंबक के ध्रुव पर तो हमें पता चल गया बल रेखाओं की दिशा बाहर, चुंबक के दूसरे ध्रुव पर पता चल गया हमें बल रेखाओं की दिशा क्या होगी? अंदर। अब आप किसी भी एक बिंदु को ले लो, अब आप किसी भी एक बिंदु को ले लो, इस बिंदु पर मुझे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करना है, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र के पास दिशा व परिणाम परिमाण दोनों होते हैं। इनके पास दिशा भी होती है और परिमाण भी होते हैं, क्योंकि भाई दिशा भी तो, परिमाण तो हम आसानी से निकाल लेंगे, अब हम दिशा का कैसे पता लगाएंगे? तो दिशा का पता लगाने के लिए इस चुंबकीय बल रेखाओं के किसी भी बिंदु पर एक स्पर्श रेखा ज्ञात, स्पर्श रेखा बनाते हैं। इस स्पर्श रेखा की जो दिशा होगी ना, वही दिशा प्रदर्शित करेगी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। वही दिशा क्या होगी बच्चे? चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। तो भाई चुंबकीय क्षेत्र के किसी भी बिंदु पर बनाई गई स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा की जो दिशा होती है यही प्रदर्शित करती है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। क्लियर? बोलो, चमका, बोलो, आया। अब इसे आगे आगे भाई और आगे समझते हैं भाई। अब चुंबकीय बल रेखाएं जहां घनी होती जाती है ना, चुंबकीय बल रेखाएं जहां घनी होती जाती है ना, वहां पर चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्यादा होता जाता है। और चुंबकीय बल रेखाएं जैसे जैसे अपने घनेपन को कम करती जाती हैं, जैसे जैसे विरल होती जाती हैं, तो चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होता जाता है, कम। भैया ऑब्जेक्टिव में कई बार पूछा गया है, कई बार जाना गया है, कई बार पूछा गया क्वेश्चन में कि चुंबकीय बल रेखाएं जहां पर घनी होती है वहां पर चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्यादा होता है, और चुंबकीय बल रेखाएं जहां पर कम होती हैं, जहां पर विरल होती हैं, वहां पर चुंबकीय क्षेत्र का मान कम होता है। अब क्वेश्चन अगर ऐसा पूछा जाता है कि किसी चुंबक में चुंबकीय क्षेत्र का मान सबसे ज्यादा कहां होता है, तो हमारा उत्तर होगा उसके ध्रुव पर। हमारा उत्तर क्या होगा, उसके ध्रुव पर। अब हम चुंबकीय क्षेत्र का पता कैसे लगाएंगे, तो चुंबकीय क्षेत्र का पता लगाने के लिए एक छोटा सा उपकरण, छोटा उपकरण जिसको बोलते हैं हम कंपास, जिसको क्या बोलते हैं बच्चे हम, कंपास। कंपास का उपयोग करते हैं। कंपास को दिक् सूचक भी कहा जाता है क्योंकि दिशाओं का पता लगाने के लिए उपयोग करता है। कंपास के अंदर एक पॉइंटर लगा होता है, एक परिवर, एक दिशा दिखाने के लिए लगा होता है, जो कि सदैव नॉर्थ और साउथ, हमेशा उत्तर और दक्षिण के सापेक्ष रुका रहता है। लेकिन अगर उसे कहीं बाहर से चुंबकीय क्षेत्र मिलता है ना, तो वो घूमने लगता है, हमेशा वो नॉर्थ से लेकर साउथ की तरफ रुका रहता है। लेकिन अगर उसे कहीं बाहर से दिशा मिलती है ना, बाहर से चुंबकीय क्षेत्र मिलता है, तो अपनी दिशा से थोड़ा थोड़ा हिलने लगता है। तो भाई चुंबकीय क्षेत्र को प्रदर्शित करने के लिए किसका यूज किया जाता है, आंसर देना आप, कंपास का यूज किया जाता है भाई। तो किसी भी बिंदु पर हम स्पर्श रेखा खींचते हैं, वो स्पर्श रेखा किसकी दिशा को प्रदर्शित करती है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को। बोलो क्लियर। अब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है कि चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं या नहीं काटती हैं। तो मान लिया चुंबकीय बल रेखा, हम कुछ संरचना बनाते हैं, हम कुछ संरचना बनाते हैं, तो भाई चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को काटेंगी तो क्या होगा, नहीं काटेंगी तो क्या होगा। तो मान लो एक चुंबकीय बल रेखाएं, एक चुंबकीय बल रेखा ये जा रही है और एक चुंबकीय बल रेखा ये जा रही है, ठीक है। अब इनका कटान बिंदु देखें, कटान बिंदु मतलब जहां पर दोनों बल रेखाएं एक दूसरे को काट रही हैं उसे बोला गया कटान बिंदु। अब मैं ऊपर वाली एक, एक ऊपर वाली ये आ रही है ना ऊपर से, इसका स्पर्श रेखा खींचूं तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा मिल गई। स्पर्श रेखा आपको पता है कैसे खींचते हैं। अच्छा एक और, एक और आ रही है नीचे से, इसका स्पर्श रेखा खींचूं तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। अब भाई ये तो दिक्कत हो गई, ये तो गड़बड़ हो गई कि भाई एक ही जगह पर चुंबकीय क्षेत्र की दो दिशाएं मिल गई। हो ही नहीं सकता ऐसा, हो ही नहीं सकता। एक एक बिंदु पर अगर दो रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं तो इस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दो दिशाएं मिलती हैं, जो कि संभव ही नहीं है, जो कि संभव ही नहीं है। तो इसी वजह से दो चुंबकीय रेखाओं का एक दूसरे को काटना भी संभव नहीं है। तो यहां पर कारण लिखा हुआ है कि एक फील्ड लाइन अल्ट फील्ड लाइन के साथ इंटरसेक्ट या मर्ज नहीं कर सकती। पता है क्यों? क्योंकि दो क्षेत्रों का प्रतिच्छेदन बिंदु नहीं होता, क्योंकि अगर एक प्रतिच्छेदन बिंदु होता है तो कंपास की सूची दो दिशाओं की ओर इंगित करेगी, दो अलग अलग दिशाओं की तरफ इंगित करेगी। एक बिंदु पर दो दिशाएं कैसे हो सकती है चुंबकीय क्षेत्र की? जब एक बिंदु पर दो दिशाएं नहीं हो सकती तो एक बिंदु पर इंटरसेक्ट, एक दूसरे एक बिंदु पर प्रतिच्छेद भी चुंबकीय बल रेखाएं नहीं कर सकती। याद रखना, कई अलग अलग बोर्ड्स में यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद क्यों नहीं करती। याद रखना इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ओपी है भाई, ओपी ये लिख लो, इंपॉर्टेंट है, ओपी है, बहुत बहुत बहुत। स्टार स्टार लगा दो उस पर, जितने स्टार लगाना चाहो सारे स्टार लगा दूं, इतना ओपी कॉन्सेप्ट है। आगे बढ़ते हैं भाई, अब विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट क्या है? धारा का चुंबकीय प्रभाव, धारा का चुंबकीय प्रभाव। समझेंगे, सुनेंगे, जानेंगे, सोचेंगे, समझेंगे तो आराम से समझ आएगा। मान लो एक धारावाहिक चालक, धारावाहिक चालक जानते हो ना, धारावाहिक चालक जानते हो? लास्ट क्लास में मैंने विद्युत धारा के बारे में सब कुछ बताया था। तो धारावाहिक चालक होता क्या है? मान लो एक चालक है, इसमें से प्रवाहित होती है धारा। मान लो एक चालक है, इसमें से क्या प्रवाहित होती है बच्चे? धारा। मान लो एक चालक है, इसमें से क्या प्रवाहित होती है धारा। तो इसके चारों ओर क्या बन गया? इसके चारों ओर बन गई चुंबकीय क्षेत्र। अब ये क्या कहानी है भाई? अब विद्युत धारा जो होती है ना, वो विद्युत धारा अलग-अलग तरह के प्रभाव प्रदर्शित करती है। वो विद्युत धारा अलग-अलग तरह के प्रभाव प्रदर्शित करती है। उसमें से जैसे कि विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव होता है, विद्युत धारा का तापीय प्रभाव होता है, विद्युत हम रासायनिक प्रभाव, इन सारी चीजों के बारे में बाद में पढ़ेंगे। अभी हमें पढ़ना है विद्युत धारा का एक प्रभाव जिसे बोलते हैं विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बहुत जरूरी है बच्चे। आपके एग्जाम में इसके बेसिस पर क्वेश्चन पक्का है, आपके एग्जाम में इसके बेसिस पर क्वेश्चन पक्का है। मान लो, जान लो, सोच लो, समझ लो, क्वेश्चन आना ही है, क्वेश्चन आना ही है। तो विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव बेसिकली होता क्या बच्चे सुना, मान लो जब किसी चालक में से धारा प्रवाहित होती है ना, तो उस चालक में से उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र बन जाता है। क्या बोला? जब किसी चालक में से धारा प्रवाहित होती है तो चालक के चारों ओर क्या बन जाता है? चुंबकीय क्षेत्र। इस घटना को क्या बोला जाता है? विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। तो भाई किसी चालक में से धारा प्रवाहित करने पर उसके चारों ओर विद्युत क्षेत्र का बन जाना क्या कहलाता है? विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। आगे देखें तो भाई किसी जब किसी परिपथ में से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो उसके चारों ओर एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, इसे विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। उदाहरण दिया, हम पता कैसे लगाएंगे भाई? मान लो मेरे पास एक बिजली का तार है, इस बिजली के तार में से मैंने एक प्लग और एक बैटरी की हेल्प से धारा प्रवाहित करी। मैंने उल्टी दिशा बना दी भाई बैटरी की, भाई current की दिशा अलग जा रही है और बैटरी की दिशा अलग जा रही है। तो ये लो भाई, मैंने प्लग भी तो उल्टा लगा दिया भाई, प्लग भी तो उल्टा लगा दिया। तो भाई मान लो यहां से एक बैटरी की हेल्प से मैं इसमें से current प्रवाहित करूं, धारा प्रवाहित करूं, तो धारा की दिशा ए से लेकर कहां की तरफ है बच्चे? बी की तरफ। तो उसके चारों ओर क्या बन जाएगा? विद्युत क्षेत्र। अब मैं पता कैसे लगाऊं? तो याद करो विद्युत क्षेत्र का पता लगाने के लिए अभी कुछ देर पहले मैंने उपकरण के बारे में पढ़ा जिसका नाम होता है कंपास। तो जब मैं, वैसे तो कंपास सामान्यतः कौन सी दिशा में रुकता है? नॉर्थ साउथ के बाद, लेकिन इससे अगर कहीं से बाहर से विद्युत क्षेत्र मिलता है ना तो अपने पॉइंट को, अपनी दिशा को बदल लेता है। तो इस पॉइंटर को मैं, इस कंपास को मैं इस तार के पास लेकर आया तो तार के पास जाते से ही अपनी दिशाओं को बदलने लगा। और दिशाओं को कब बदलता है? जब इसको चुंबकीय क्षेत्र मिलता है। मतलब इससे पता चला ना कि इस तार के पास क्या है? चुंबकीय क्षेत्र। तो जब भी किसी चालक में से धारा प्रवाहित होती है तो उसके चारों ओर क्या बन जाता है? चुंबकीय क्षेत्र। इस घटना को विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। इस घटना को विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। याद रखना, आपको डायग्राम के साथ सारी बातें बताई गई। ये जो बात है ना, ये जो बात है ना, एक बहुत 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 साइंटिस्ट हैं जिनका नाम था ऑर्स्टेड, जिनका नाम था ऑर्स्टेड, जिन्हें हम ऑर्स्टेड भी कहते हैं, जिनका नाम था ऑर्स्टेड, उन्होंने बताया था। और यही चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक भी है। तो उन्होंने देखा कि हेनरी क्रिश्चियन ऑर्स्टेड ने देखा कि जब भी किसी चालक के आसपास विद्युत धारा, विद्युत, कि जब भी किसी चालक में से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र बन जाता है। इस घटना को विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। याद रखना, याद रखना, बहुत ओपी कॉन्सेप्ट है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। विद्युत चुंबकत्व क्या है ये भाई? विद्युत चुंबकत्व बहुत, अब बच्चे जब आप ट्वेल्थ क्लास में आओगे ना, जब आप ट्वेल्थ में आओगे ना तो ट्वेल्थ में देखना कितने डिटेल में आपको सारी बातें पढ़ना है। जब आप ट्वेल्थ में आओगे ना, ट्वेल्थ में कितनी डिटेल में सारी बातों को पढ़ना है, सारी बातों को सोचना है, सारी बातों को समझना है। भाई बहुत इंपॉर्टेंट है सारी चीजें। ये टॉपिक ऑफ द डे है, मतलब आज के इस लेक्चर का अगर आप इस टॉपिक को नहीं समझोगे ना तो आगे कुछ नहीं समझना।
याद रखना, किसी भी चालक में से धारा प्रवाहित होगी तो चारों ओर क्या बन जाएगा? चुंबकीय क्षेत्र। इस घटना को क्या कहेंगे? विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव। बोलो क्लियर? नोट्स बनाने के लिए मैं एक सेकंड के लिए साइड हट जाता हूं। आगे देखते हैं भाई। अब भाई जो चुंबकीय क्षेत्र बन रहा है ना, वो चुंबकीय क्षेत्र बन रहा है, मान लो ये चालक तार है तो उसके चारों ओर क्या बन रहा है? चुंबकीय क्षेत्र। इस चुंबकीय क्षेत्र का मान किन किन बातों पर डिपेंड करता है? इस चुंबकीय क्षेत्र का मान किन किन बातों पर डिपेंड करता है? तो इस चुंबकीय क्षेत्र का जो मान है वो डिपेंड करता है प्रवाहित धारा की मात्रा पर। प्रवाह की मात्रा, जितनी ज्यादा धारा प्रवाहित होगी ना उतना ज्यादा चुंबकीय क्षेत्र बनेगा। अच्छा देखो ये लिखा हुआ, जिसमें तार में से जितनी ज्यादा विद्युत धारा गुजरती है ना उतना ज्यादा क्या होता जाता है, उतना ज्यादा विद्युत प्रवाह, उतना ज्यादा चुंबकीय प्रभाव होता जाता है। अच्छा current को कम कर लो तो विद्युत चुंबकीय प्रभाव भी क्या हो जाता है? कम। अच्छा आगे, चुंबकीय प्रभाव में current में पासिंग मात्रा पर निर्भर करता है। जितना अधिक current प्रवाहित होगा उतना ज्यादा विद्युत चुंबकीय प्रभाव होगा, जितना कम current होगा उतना कम विद्युत चुंबकीय प्रभाव होगा। अच्छा देखिए, चुंबकीय प्रभाव तार से दूरी पर भी निर्भर करता है। मान लो ये तार है, मैंने एक बिंदु ले लिया ए और एक बिंदु ले लिया बी। अब आप बताइए ए पर ज्यादा होगा या बी पर ज्यादा होगा? तो आपका आंसर होगा सर ए पर चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्यादा होगा। तो जैसे जैसे हम दूरी बढ़ाते जाते हैं ना, जैसे जैसे हम दूरी बढ़ाते जाते हैं वैसे वैसे चुंबकीय क्षेत्र का मान कम होता जाता है। अधिक जानकारी के लिए हम क्लास ट्वेल्थ में डिटेल में पढ़ेंगे। इस चुंबकीय क्षेत्र के परिमाण को निकालने के लिए हम बायो सावर्ट लॉ भी पढ़ेंगे। आने दो ट्वेल्थ क्लास, हम वहाँ सारी चीजें पढ़ेंगे, बायो सावर्ट लॉ पढ़ेंगे, एम्पियर सर्किटल लॉ पढ़ेंगे, बहुत सारी चीजें हम पढ़ने वाले ट्वेल्थ क्लास में। तो भाई आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। अब बच्चे विद्युत धारा, भाई देखो चुंबकीय प्रभाव अलग अलग मटेरियल के लिए अलग अलग होता है। अगर हम किसी कॉपर के तार के लिए चुंबकीय प्रभाव बनाएंगे तो शायद मान अलग होगा, एल्यूमिनियम के तार के लिए बनाएंगे तो शायद मान अलग होगा। तो चुंबकीय प्रभाव पूरी तरह से डिपेंड करता है किस पर बच्चे? मटेरियल पर। अब बच्चे देखिए इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में हम अलग अलग प्रकार के कंडक्टर का उपयोग करते हैं। उदाहरण के लिए हम सीधे कंडक्टर का उपयोग करते हैं जिसे बोला जाता है सीधा तार, ठीक है, हम स्ट्रेट वायर बोलते हैं सीधा कंडक्टर, या फिर जब तार को हम गोल घुमा देते हैं ना तो उसे सर्कुलर वायर बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं बच्चे? सर्कुलर। और जब हम इस तरह से गोल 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 बहुत सारे चक्कर लगा देते हैं एक सिलेंड्रिकल शेप में, तो हम उसे सोलेनॉइड बोलने लगते हैं। तो विद्युत धारा जब भी प्रवाहित होती है तो यहाँ पर तीन अलग अलग प्रवाह की स्थितियां हो सकती हैं, तीन अलग अलग प्रकार के चालक के आकार हो सकते हैं। पहला सीधा तार, दूसरा देखो सर्कुलर तार मतलब गोल तार, अब तीसरा देखो सोलेनॉइड। तो बच्चे जब भी विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो तीन अलग अलग प्रकार के, तीन अलग अलग आकार के यहां पर क्या हो सकते हैं चालक। उन चालक में से अभी हम एक एक करके सारी बातें समझेंगे। अब सर आप कैसी बात करते हो सर, अब आप कैसी बात करते हो? आपने कहा था कि भाई विद्युत धारा जहां भी प्रवाहित होती है तो उसके चारों ओर बन जाती है विद्युत विद्युत चुंबकीय क्षेत्र, उसके चारों ओर क्या बन जाता है? चुंबकीय क्षेत्र। तो चुंबकीय क्षेत्र कुछ देर पहले आपने कहा था कि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होती है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होती है नॉर्थ से लेकर साउथ की ओर बाहर, और चुंबक के अंदर होती है साउथ से लेकर नॉर्थ की ओर। तो भाई किसी तार के चारों ओर जो चुंबकीय क्षेत्र बना है क्या उसकी दिशा होगी? तो मेरा जवाब होगा हाँ। मेरा जवाब क्या होगा? हाँ, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र में परिमाण भी होता है और दिशा भी होता है। याद है बातें, चुंबकीय क्षेत्र में परिमाण भी होता है और चुंबकीय क्षेत्र में क्या होता है? दिशा भी होता है। तो क्या किसी चालक तार में से जब धारा प्रवाहित होती है तो उसके चारों ओर जो चुंबकीय क्षेत्र बनता है क्या उसमें परिमाण व दिशा होती है? तो मेरा जवाब होगा हाँ। तो सर जब परिमाण और दिशा होती है तो दिशा क्या होती है, दिशा कैसे निकालोगे, कहां की होगी? तो उसके लिए हम उपयोग करेंगे, उपयोग करेंगे कुछ अलग अलग नियम, कुछ अलग अलग नियम, जिसमें से एक है राइट हैंड थंब रूल।
सीधे हाथ के अंगूठे का नियम। हम क्या करेंगे? राइट हैंड थंब रूल, सीधे हाथ के अंगूठे का नियम। बड़ा साधारण सा नियम है बच्चे, ध्यान से समझना। मान लो एक मैं इस डायग्राम को थोड़ी देर के लिए हटा रहा हूं, इस डायग्राम को लो थोड़ी देर के लिए नेगलेक्ट कर रहा हूं। तो मान लिया मेरे पास एक चालक तार है जिसमें से धारा प्रवाहित हो रही है ए से बी की तरफ, ए से बी की तरफ। समझना बड़ा आराम से, समझना आराम से भाई। सीधा हाथ लो, क्या लिया? सीधा हाथ लिया, सीधे हाथ को अंगूठे की दिशा में, सॉरी, सीधे हाथ के अंगूठे को धारा की दिशा में रख दो, ये रखा और उंगलियों को मोड़ दो, बस। ये जो उंगलियों की दिशा है ना, ये दिखाएगी किसकी दिशा? चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। अब देखो हम जानते हैं कैसे निकालेंगे। जो चुंबकीय क्षेत्र बन रहा होगा ना, वो चारों ओर बन रहा होगा। इसके चुंबकीय क्षेत्र क्या बन रहा होगा? इसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र वक्री आकार का होता है, हम पहले पढ़ चुके हैं। तो भाई राइट हैंड लिया, अंगूठे की दिशा में धारा रखी, अंगूठे की दिशा में धारा और उंगलियों को झुका दिया। तो उंगलियों का जो मुड़ाव है, उंगलियों का जो झुकाव है ना, ये देखो इस दिशा में है, मेरी तरफ है ना यहाँ पर, तो ये रही चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। जब यहां से ऐसा है तो यहां से ऐसा हो जाएगा। तो बड़ा साधारण सा है भाई, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निकालने के लिए किसी धारावाहिक सीधे चालक के आसपास आप कौन से राइट हैंड थंब रूल, सीधे हाथ के अंगूठे का नियम का उपयोग करोगे। बड़ा साधारण सा है। कैसे? अंगूठा दिखाओ किसको? current को। अंगूठा दिखाओ current को, मतलब current की धारा की दिशा में क्या रखो? अंगूठा। सीधे हाथ का होना चाहिए भाई, उल्टे हाथ का नहीं। सीधे हाथ का अंगूठा रखो और उसके बाद जो उंगलियों का मोड़ है, उंगलियों का जो झुकाव है ना, ये क्या प्रदर्शित करेगा? चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को। बोलो क्लियर? बोलो क्लियर? आया तो होगा भाई, समझ आया तो होगा। अब भाई पूरी बातें यहां समझते हैं, पूरी बातें। मान लो ये चालक है, कोशिश करो, कोशिश करो, ये देखो मैंने रखा तो ये उंगलियों का जो झुकाव है ना, वो प्रदर्शित कर रहा है मैग्नेटिक फील्ड की दिशा को। ये उंगलियों का जो झुकाव है ना, मैग्नेटिक फील्ड की दिशा को प्रदर्शित। अब ये मैंने धारा की दिशा को उल्टा कर दिया, मैंने धारा की दिशा को क्या कर दिया? उल्टा कर दिया, उल्टा कर दिया, तो ये दिखा रहा है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को। ये मैग्नेटिक फील्ड मतलब चुंबकीय क्षेत्र, मैग्नेटिक फील्ड मतलब चुंबकीय क्षेत्र, क्लियर? तो भाई इंपॉर्टेंट है, ओपी कॉन्सेप्ट है भाई, वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट। इसके नोट्स आप बनाओगे ना तो ध्यान से बनाना, क्योंकि बच्चे कई अलग अलग बोर्ड्स में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि आप किसी विद्युत चालक तार के आसपास, विद्युत चालक सीधे तार के आसपास चुंबकीय क्षेत्र का मान किस नियम से निकालोगे, तो आपका उत्तर क्या होगा? आपका उत्तर होगा राइट हैंड थंब रूल, सीधे हाथ के अंगूठे का नियम। बड़ा सा कैसे लिखोगे? जब हम सीधे हाथ के अंगूठे को विद्युत धारा की दिशा में रखते हैं तो हमारी उंगलियों का जो झुकाव होता है वो झुकाव चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करता है। बोलो क्लियर? लिख सकते हो आप इसे, है ना। अब आगे देखें, ये एग्जाम्पल थे कि अब बात ही आती है कि सर्कुलर लूप की कंडीशन में कैसे निकालोगे आप। सर्कुलर लूप की कंडीशन में भी हम सीधे हाथ के अंगूठे का नियम उपयोग करेंगे, सर्कुलर लूप की स्थिति में भी हम सीधे हाथ के अंगूठे का नियम यूज करेंगे। बड़ा, बड़ा साधारण सा है। तो भाई जब हम तार को सीधा रखते हैं तो सीधा तार कहलाता है, जब हम उस तार को गोल घुमा देते हैं ना तो उसे सर्कुलर लूप बोलने लगते हैं, उसे गोलीय चालक बोलने लगते हैं और कुछ नहीं, गोलीय तार बोलने लगते हैं और कुछ नहीं। तो जब हम लूप में से विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। तो क्या जब हम किसी चालक में से धारा प्रवाहित करेंगे तो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा? तो बिल्कुल होगा भाई। जब हम किसी चालक धार में से गोल भी घुमा दोगे ना उसे, तब भी तो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा। तो इस स्थिति में हम वही हस्त अंगुष्ठ नियम, दक्षिण क्या दक्षिण हस्त अंगूठ नियम का उपयोग करेंगे, मतलब सीधे हाथ के अंगूठे का नियम। अब बच्चे देखो यहाँ पर इस जगह पर पहले मैं डायग्राम बनाता हूँ, डायग्राम से आपको समझाता हूँ। भाई देखें, हम दो पॉइंट ले लेते हैं, एक पॉइंट रहा ये, एक पॉइंट रहा ये, हमने कितने पॉइंट ले लिए, दो पॉइंट। इन दोनों पॉइंट पर हम चुंबकीय क्षेत्र की वैल्यू निकालते हैं। तो ये लो भाई, इस जगह पर मैं लाल कलर से चुंबकीय क्षेत्र बना देता हूं। ये ऐसा बना होगा इस जगह के सापेक्ष, और इस जगह के सापेक्ष भी कुछ ऐसा बना होगा चुंबकीय क्षेत्र बना होगा। इस चुंबकीय क्षेत्र का मान आप कैसे निकालोगे? चुंबकीय क्षेत्र का मान तो आप निकालोगे, दिशा कैसे निकालोगे? तो इस जगह पर अंगूठे की दिशा में देखो बेटा, इस इस बिंदु पर अंगूठे की दिशा में क्या रखा मैंने, धारा को। देखो धारा ऐसी जा रही है तो अंगूठे की दिशा में धारा, तो मेरी उंगलियों का झुकाव इस दिशा में है, तो ये लो धारा, इसमें चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। अब इस जगह पर अंगूठे का अंगूठे को रखा मैंने, सीधे हाथ का अंगूठे को रखा मैंने, तो मेरी उंगलियों का जो झुकाव है इस दिशा में जा रहा है, तो ये लो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निकल गई। तो चाहे सीधा तार हो, चाहे सीधा तार हो, चाहे गोली चालक हो, चाहे तार को गोल घुमा दो, विद सर्कुलर लूप बना दो, सर्कुलर वायर बना दो, इस स्थिति में भी हम राइट हैंड थंब रूल का उपयोग करेंगे। बोलो क्लियर है या नहीं? आगे बढ़ते हैं भाई, आगे। अब गोला, ये तो मैं बता चुका हूं, ये तो मैं बता चुका हूं, ट्राई इट, इसको ट्राई करें। येलो कलर ही लूंगा भाई, अच्छा लगता है येलो कलर, तो इसे क्या करें, ट्राई करें, इसे ट्राई करें भाई, इसे क्या करें भाई, ट्राई करें। ट्राई करोगे तभी तो सारी चीजें समझ आएंगी। अब बच्चे आगे बढ़ते हैं। अब भाई वृत्ताकार लूप में current के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र होता है वो किन किन बातों पर डिपेंड करता है, समझे ध्यान से। वृत्ताकार क्षेत्र, किसी भी वृत्ताकार मतलब गोल, आप समझ गए होगे ना, गोल लूप में जो चुंबकीय क्षेत्र होता है वो किन किन बातों पर डिपेंड करता है। सबसे पहले विद्युत धारा का जो परिमाण होता है, अधिक धारा अधिक चुंबकीय क्षेत्र। तो वृत्ताकार, सिंपल सी बात है, जो हमारा चुंबकीय क्षेत्र होता है वो चुंबकीय क्षेत्र डिपेंड करता है विद्युत धारा के परिमाण पर। जितना अधिक विद्युत धारा का परिमाण उतना ज्यादा चुंबकीय क्षेत्र। उसके अलावा विद्युत धारा की त्रिज्या पर, जितनी ज्यादा त्रिज्या उतना कम विद्युत क्षेत्र। याद रखना, जितनी ज्यादा त्रिज्या उतना कम विद्युत क्षेत्र। अभी आगे, अभी यहां पर उदाहरण दिया हुआ है, आगे एक लूप है। अब बच्चे यहां से अगर हमारे, सुनना ये शब्द, ये लाइन ध्यान से सुनना। मान लो मेरे पास एक चालक है, गोलीय चालक, एक लूप है। अब मेरा मन कर रहा है कि भाई इस पर एक और बार लूप बना दूं, तो ये लो दो। अब भाई एक और बार लूप बना दूं इस पर, ये लो तीन, एक और बार बना दूं चार, ये लो भाई एक और बार बना दूं पांच, छह, सात, लो भाई कितनी बार बना दिया, एन बार। भाई एक लूप के लिए चुंबकीय क्षेत्र है तो दो लूप के लिए चुंबकीय क्षेत्र दुगना हो जाएगा, तीन लूप के लिए तिगुना हो जाएगा, चार लूप के लिए चार गुना हो जाएगा, पांच लूप के लिए पांच गुना हो जाएगा, तो एन लूप के लिए कितना हो जाएगा, एन गुना। क्यों? क्योंकि भाई लूप है तो धारा की दिशा एक ही होगी ना भाई, गोल घुमा दिए तार को तो धारा की दिशा तो वही होगी, तो धारा की दिशा तो हर एक लूप के लिए चुंबकीय क्षेत्र बनेगा, तो हर एक लूप के लिए चुंबकीय क्षेत्र जो बन रहा है उन सभी के लिए धारा की दिशा समान होगी, धारा की दिशा समान होगी। तो राइट हैंड थंब रूल कहता है कि जब धारा की दिशा समान होगी तो सारे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा भी समान होगी, तो सारे चुंबकीय क्षेत्र समान दिशा में बनेंगे, तो कितने सारे एक दूसरे को मल्टीप्लाई करते जाएंगे, सारे मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे को क्या करती जाएगी, मल्टीप्लाई करती जाएगी, तो इससे लूप में चुंबकीय क्षेत्र का मान बहुत अधिक बढ़ जाएगा। क्लियर? एक बार इन नोट्स को बना लो जब तक मैं दो सेकंड के अंदर पानी पी लूं।
शायद मुझे दो सेकंड से ज्यादा लग गए, शायद मुझे दो सेकंड से ज्यादा लग गए। अब बच्चे आगे बढ़ते हैं। अब ये सोलेनॉइड क्या होता है? अब बच्चे हमने पढ़ा सबसे पहले तार सीधा होता है, या फिर तार को जब आप गोल घुमा देते हो तो उसे वृत्ताकार लूप बोलने लगते हैं। लेकिन अगर आप इन दोनों स्थितियों से हटकर किसी तार को ऐसे एक सिलेंडर के रूप में, एक बेलन के लूप में घुमा, बेलन के आकार में घुमा देते हो ना, तो उस स्थिति में, उस स्थिति में इसे बोलने लगते हैं सोलेनॉइड। इस स्थिति में क्या बोलने लगते हैं? सोलेनॉइड। तो ये एक प्रकार की कुंडली होती है जिसमें बहुत सारे वृत्ताकार घुमाव होते हैं और सारे के सारे एक भाई किसमें, बेलन के आकार में बारीकी से लपेटे जाते हैं। देखो ये बना हुआ बच्चे, देखना सबसे इंपॉर्टेंट होती है इसमें धारा की दिशा, सबसे इंपॉर्टेंट होती है बच्चे इसमें धारा की दिशा। तो भाई ये जा रहा, देखना ध्यान से, ये वाले लूप को देखो, डायग्राम है, मैं अगर प्रैक्टिकल होता तो मैं करके दिखाता। ये वाले लूप को देखो, धारा की दिशा ये होगी। current जब ऐसा जाएगा तो इस वाले लूप से ऊपर अगले लूप की तरफ देखो, धारा की दिशा ये ऐसे, फिर धारा की दिशा ये, फिर ऐसे, तो ऐसे बहुत सारे लूप लगे हुए हैं। इन सारे लूप के संयोजन को बोला जाता है सोलेनॉइड। एक बेलनाकार आकार में हम बढ़ाते गए, अगर एक जगह गोल घुमाते रहते तो वृत्ताकार लूप, और ऐसे बेलनाकार आकार में बढ़ाते गए तो सोलेनॉइड कहलाने लगी। आगे भाई एक परिनालिका में चुंबक, ये इंपॉर्टेंट है भाई, परिनालिका में चुंबकीय क्षेत्र। बच्चे याद रखना, किसी भी परिणा, इसे सोलेनॉइड को हिंदी में परिनालिका बोला जाता है। सोलेनॉइड को हिंदी में क्या बोलते हैं भाई? सोलेनॉइड को हिंदी में परिनालिका बोलते हैं भाई। क्या बोलते हैं? परिनालिका। तो ये सोलेनॉइड बार बार बोल रहा ना, ये इसका मतलब क्या होगा भाई? परिनालिका। किसी भी परिनालिका में चुंबकीय क्षेत्र। बच्चे ये परिनालिका बिल्कुल किसकी तरह होती है? बार मैग्नेट की तरह। परिनालिका किसकी तरह होती है बच्चे? बार मैग्नेट की तरह। बार मैग्नेट याद करो, मैंने कुछ देर पहले आपको पढ़ाया था दंड चुंबक। तो भाई किसी परिनालिका में भी चुंबकीय क्षेत्र बनता है तो वो भी बार मैग्नेट की तरह कैसा बनता है? याद है आकार इसका, या एक कर्व की तरह बनता है, एक कर्व की तरह बनता है। उसके अलावा किसी भी ये ये बात याद रखना, ये कई बार कई अलग अलग बोर्ड से पूछा जा चुका है कि किसी भी परिनालिका के अंदर जो चुंबकीय बल रेखाएं होती है वो समांतर होती हैं। किसी भी परिनालिका के अंदर चुंबकीय बल रेखाएं कैसी होती है बच्चे? समांतर होती है। क्यों होती है? क्योंकि किसी परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र भी एक जैसा होता है। किसी भी परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र एक समान होता है तो उसके अंदर जो बल रेखाएं होती हैं वो बल रेखाएं भी कैसी होती है? समांतर होती हैं। चुंबक के बाहर ये एक वक्री आकार बनाती हैं। चुंबक के आकार बाहर ये कैसे आकार बनाती है बच्चे? वक्री आकार। तो बच्चे देखें, परिनालिका बार चुंबक की तरह एक्ट करता है, परिनालिका बार चुंबक की तरह एक्ट करता है। तो भाई एक सोलेनॉइड या फिर परिनालिका बार चुंबक की तरह एक्ट करता है। जैसे हमारे बार दंड दंड चुंबक के पास दो ध्रुव होते हैं, उसी तरह से परिनालिका के पास भी कितने ध्रुव होते हैं? दो। किसी भी दंड चुंबक में से चुंबकीय बल रेखाएं एक ध्रुव से निकलकर दूसरे ध्रुव में जाती हैं, उसी तरह से परिनालिका से भी चुंबकीय बल रेखाएं एक ध्रुव से निकलकर दूसरे ध्रुव की तरह जाती हैं। तो यहां पर परिनालिका की तरह दंड चुंबक, दंड चुंबक की तरह परिनालिका एक्ट करता है। बोलो क्लियर आया? अब बच्चे समझना ध्यान से, अब बच्चे समझना, मैं चाहता हूं, मैं ये बात बता चुका हूं कि छल बल रेखाएं अंदर समांतर होती हैं और इसी वजह से चुंबकीय क्षेत्र कैसा होता है, बल रेखा। अच्छा देखो, चुंबकीय क्षेत्र एक सोलेनॉइड में ज्यादा मजबूत होता है। अगर मैं बोलूं कि भाई ये बार मैग्नेट, दंड चुंबक या सोलेनॉइड, किसका चुंबकीय क्षेत्र ज्यादा स्ट्रांग होगा, तो डिपेंड करेगा सोलेनॉइड का। किसका ज्यादा अच्छा होगा बच्चे, सोलेनॉइड का। अब बच्चे देखना, जितने ज्यादा मोड़ होंगे ना उतनी ज्यादा मोड़, जितने ज्यादा गोल घुमाव होंगे ना उतनी ज्यादा हमारी चुंबकीय बल, current ज्यादा प्रवाहित होगा, उतना ज्यादा एक दिशा में चुंबकीय बल रेखाएं बनेंगी, और एक दिशा में चुंबकीय बल रेखा बनेगी तो एक दूसरे को मल्टीप्लाई करती जाएंगी, एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के साथ जुड़कर बड़े चुंबकीय क्षेत्र का निर्माण करती हैं। तो भाई दंड चुंबक और परिनालिका के मध्य अगर मैं तुलना करूं तो किसका चुंबकत्व ज्यादा होता है, आपको आ गया होगा आंसर, लिख सकते हो आप लोग। अब बच्चे देखें, किसी भी सोलेनॉइड के चुंबकीय क्षेत्र का मान मुझे बढ़ाना है तो ये डिपेंड करता है मोड़ की संख्या पर। आप ज्यादा मोड़ बना दो, मतलब ज्यादा टर्न बना दो उसके, जितने ज्यादा आप मोड़ बनाओगे ना उतने ज्यादा, मतलब फेरों की संख्या जितनी ज्यादा बढ़ाओगे उतना ज्यादा चुंबकीय क्षेत्र। धारा की दिशा, अब धारा की स्ट्रेंथ बढ़ा दो, धारा की ताकत बढ़ा दो तो चुंबकीय क्षेत्र भी क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। अच्छा देखें, अब भाई देखें, ये जो सोलेनॉइड है ना, इसके अंदर आप एक लोहे का कोर रख दो, तो भाई सोलेनॉइड के अंदर रखी जाने वाली कोर सामग्री की प्रकृति, अगर आप नर्म लोहे का उपयोग करते हो ना भाई, सोलेनॉइड बनाना है तो ये मैंने लिए नर्म लोहे का टुकड़ा, इस पर कॉपर का बहुत सारा या फिर कोई और तार लपेट दिया, तो इस स्थिति में ज्यादा चुंबकत्व बनेगा, इस स्थिति में ज्यादा चुंबकत्व बनेगा। तो किसी भी परिनालिका के चुंबकत्व को कैसे बढ़ाया जा सकता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पहले पूछा जा चुका है भाई, प्रीवियस ईयर कॉन्सेप्ट है ये, पहले कई बार पूछा जा चुका है कि किसी भी परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र का मान कैसे बढ़ाया जा सकता है। तो आपका जवाब होगा चुंबक के अंदर क्या रख दें हम, चुंबक के, सॉरी परिनालिका के अंदर क्या रख दें हम, परिनालिका के अंदर नर्म लोहे का टुकड़ा रख देंगे जो कि उसका कोर कहलाएगा। तो भाई किसी भी कोर के माध्यम से डिपेंड करता है। अब बच्चे इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट जो परिनालिका है ना, परिनालिका तब तक काम करेगी जब तक उसमें से विद्युत धारा प्रवाहित होगी। अगर मैं उसमें से विद्युत धारा बंद कर दूं तो चारों ओर के चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट एक ऐसा मैग्नेट होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट एक ऐसा मैग्नेट होता है जो कि विद्युत धारा प्रवाहित होने पर चुंबक की तरह कार्य करता है, और विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हुई तो वापस लोहे का टुकड़ा बन जाता है। तो भाई इलेक्ट्रोमैग्नेट एक ऐसा चुंबक होता है जिसमें नर्म लोहे का कोर होता है सोलेनॉइड की तरह, चारों ओर तार लपेटा भाई, और ये कि जब जब ही चुंबकित होता है जब विद्युत धारा को प्रवाहित किया जाता है। उदाहरण के लिए लोहे का एक नरम टुकड़ा, ये बता चुका हूं मैं, लोहे का सोलेनॉइड के अंदर रखा जाता है तो चुंबक प्रवाह करने पर यह चुंबकीय क्षेत्र बनाता है, और जब हम चुंबकीय प्रवाह रोक देते हैं तो ये वापस लोहे का टुकड़ा बन जाता है। तो ये कहानी थी इलेक्ट्रोमैग्नेट की। अब अच्छे आगे सामान्यतः ये भाई क्वेश्चन ओपी है, कई बार पूछा जा चुका है। ये क्वेश्चन कहता है कि नर्म लोहे के टुकड़े का उपयोग क्यों किया, नरम लोहे के टुकड़े का उपयोग क्यों किया? तो नरम लोहे के टुकड़े का उपयोग किस लिए किया, क्योंकि विद्युत चुंबक का जो कोर होता है ना वो आसानी से चुंबकित और विचुंबकित हो जाए। तो जैसे आप लोहे का टुकड़ा, लोहे के टुकड़े में से विद्युत धारा का प्रवाह बंद करोगे ना तो वापस लोहे का टुकड़ा बन जाएगा, और जैसे विद्युत धारा प्रवाहित करोगे तो वो चुंबक की भांति कार्य करने लगेगा। इसलिए हमने किस लिए क्या नरम लोहे का उपयोग किया। अब आगे चुंबकीय क्षेत्र के कारण बल बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट है बहुत। इसके बाद एक डायग्राम आएगा, ये समझना, यहां से हम left hand rule right hand rule, दाएं हाथ का नियम बाएं हाथ का नियम, सीधे हाथ का नियम उल्टे हाथ का नियम हम पढ़ने वाले हैं आगे। अब बच्चे चुंबकीय क्षेत्र के कारण बल, मान लो मान लो मान लो एक चालक है, मान लो एक चालक है, विद्युत चालक है, जिसमें से धारा प्रवाहित हो रही है ए बी, जिसमें से विद्युत धारा, अब इसके चारों ओर क्या बनती है, चुंबकीय क्षेत्र। तो भाई इस चुंबकीय क्षेत्र के पास मैं एक चुंबक को लेकर जाऊं तो इस चुंबक के पास भी तो चुंबकीय क्षेत्र है, तो इस चुंबकीय क्षेत्र और इस चुंबकीय क्षेत्र के मध्य एक बल लगेगा, जिस वजह से ये चालक आगे की तरफ बढ़ेगा या पीछे की तरफ बढ़ेगा। मतलब किसी चुंबकीय क्षेत्र में जब किसी धारावाही चालक को रख रहा हूं तो उस धारावाही चालक पर क्या लग रहा है, बल। एक बार और समझो भाई, एक बार और समझो। तो भाई मान लिया एक विद्युत चालक तार है, मान लिया एक विद्युत चालक तार है, विद्युत चालक तार है तो चारों ओर क्या बनेगी, चुंबकीय क्षेत्र। इस चुंबकीय क्षेत्र में मैंने एक चुंबक को रख दिया तो ये चुंबकीय क्षेत्र इस चालक तार पर कुछ ना कुछ बल लगाएगा, या फिर इसे आगे धक्का देगा या फिर पीछे बुलाएगा। इस स्थिति में, इस स्थिति में क्या होगा, इस स्थिति में ये चालक तार या आगे बढ़ेगा या पीछे की तरफ बढ़ेगा। इस घटना को बोला जाता है चुंबकीय क्षेत्र के कारण बल। तो जब भी हमने देखा कि current कैरिंग वायर एक चुंबकीय क्षेत्र का उत्पादन करता है, जब चुंबकीय क्षेत्र पर एक बल लगता है, इस स्थिति में चुंबकीय क्षेत्र के कारण बल का कारण बनती है। मतलब जिस स्थिति में जो चुंबकीय क्षेत्र होता है वो चालक के चुंबकीय क्षेत्र पर कुछ ना कुछ बल लगाता है और इस वजह से चालक में कुछ ना कुछ मोशन होता है, चालक चालक किसी दिशा में आगे की ओर बढ़ता है। कैसे बढ़ता है, एक एक्सपेरिमेंट आपको बताता है। मान लो ए बी एक धारावाही चालक है, मान लो ए बी एक धारावाही चालक है, मैं स्विच को ऑन कर दूं, धारावाहिक चालक में से धारा प्रवाहित कर दूं तो इसके चारों ओर क्या बन गई, चुंबकीय क्षेत्र। अब मैंने करा क्या, इसके पास मैंने एक मैग्नेट को रख दिया। देखो नॉर्थ साउथ एक हॉर्स शू मैग्नेट, एक घोड़े के नाल के आकार की एक चुंबक है। इस मैग्नेट को जैसे रखता हूं ना तो ये तार को अपनी ओर आकर्षित कर सकती है, आकर्षित। अगर मैं ध्रुवता को बदल दूं, current को उल्टा कर दूं, तो इस स्थिति में ये क्या करेगी, प्रतिकर्षित करेगी। मतलब एक बात और पता चली, यहां से हमें एक बात और पता चली, धारा की दिशा बदल देने पर चुंबकत्व की दिशा भी बदल जाती है। धारा की दिशा बदल देने पर चुंबकत्व की दिशा भी बदल जाती है। याद करो राइट हैंड थंब रूल से मैं धारा की दिशा में current रख रहा था तो चुंबकत्व की दिशा ये थी, लेकिन अगर धारा की दिशा बदल दी तो चुंबकत्व की दिशा भी तो बदल जाएगी। तो धारा की दिशा बदल देने पर चुंबकत्व की दिशा भी बदल जाती है। ठीक है, बोलो क्लियर। अब भाई क्वेश्चन ही आता है कि बल की दिशा किन बातों पर डिपेंड करती है। बल की दिशा किन, किस, भाई अभी मैंने कहा कि एक चुंबकीय क्षेत्र दूसरे चुंबकीय क्षेत्र, इस चुंबक का चुंबकीय क्षेत्र इस चालक के चुंबकीय क्षेत्र पर कुछ ना कुछ बल लगाएगा, तो ये बल किन किन बातों पर डिपेंड करता है। ये बल डिपेंड करता है धारा की दिशा पर, धारा की दिशा पर और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा पर, धारा की दिशा पर और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा पर। आगे भाई आगे समझते हैं, ये ध्रुवों नहीं है, ये ध्रुवों है भाई, इसको सही कर लेना, ठीक है। ध्रुवों को बदलते हैं थोड़ी, क्या बचे हिंदी लिखना आपको पता है सिस्टम पर कितना मुश्किल होता है। हम बहुत कोशिश करते हैं कि एररलेस बनाएं, लेकिन हिंदी जिसका अर्थ बदल दे मात्र एक बिंदी, वो है हमारी मातृभाषा हिंदी। तो भाई देखो एक डॉट लगाना भी बहुत मुश्किल हो जाता है हमारे लिए वो भाई, इसलिए थोड़ी बहुत हिंदी में एक ना एक छोटी छोटी निकल ही जाती है दिक्कत, तो थोड़ा सा समझा करो यार, समझा करो यार, आप लोग समझते हो सारी बातें। तो देखो आगे, अब भाई यहां से बातें शुरू होती हैं कि भाई किसी धारावाहिक चालक पर लगने वाला बल कब सबसे अधिक होता है। किसी मान लो चुंबकीय बल रेखाएं यहां से यहां जाती हैं, चुंबकीय बल रेखाएं यहां से यहां जाती हैं, चुंबकीय बल रेखाएं यहां से यहां जा रही हैं, चुंबकीय बल रेखाएं यहां से यहां जा रही हैं। अब मैंने अब मैंने क्या कर दिया, किसी धारावाही चालक को चुंबकीय बल रेखाओं के समांतर, चुंबकीय बल रेखाओं के लंबवत रख दिया। इस स्थिति में इनके बीच बनने वाला कोण कितने डिग्री हो गया, नब्बे डिग्री। तो इस स्थिति में बल की वैल्यू क्या होगी, सबसे अधिक। तो जब चुंबकीय बल रेखाएं किसी धारावाही चालक के समा, पैर, समा, सॉरी, लंबवता होती है, इस स्थिति में जो चुंबकीय बल होता है वो सबसे अधिक होता है और सबसे कम होगा सर जब समांतर होगी। जब चुंबकीय बल रेखाओं धारावाही चालक के मध्य का कोण लंबता होगा नब्बे डिग्री का होगा तो चुंबकीय बल अधिकतम होगा, और जब ये समांतर होगी ना चुंबकीय बल का मान क्या होगा, सबसे कम होगा भाई। क्लियर, सारी चीजें क्लियर। आगे बढ़े भाई। भाई अब हम कैसे निकालें, अब हम कैसे निकालें कि भाई किसी चालक है, किसी current ले जाने वाले चालक तार पर काम करने वाले बल की दिशा कैसे खोजें। तो हम यूज करेंगे फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल। हम कौन सा नियम उपयोग करेंगे, फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल। देखना अंगूठा, पहली पहला शब्द लिखा हुआ है ना अंगूठा, अंगूठा, ये रहा अंगूठा, फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल, उल्टे हाथ का नियम। फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल मतलब उल्टे हाथ का नियम। अंगूठा, तर्जनी, ये वाली उंगली कहलाती है तर्जनी, और ये मध्य उंगली। अंगूठा, तर्जनी और मध्य उंगली को एक दूसरे के लंबता करें। आप कहीं से भी देख लो इन तीनों को, आप कहीं से भी देख लो एक तीनों को, ये तीनों एक दूसरे के क्या है, लंबता। ये भी नब्बे डिग्री का कोण बना रहा है, ये भी नब्बे डिग्री का कोण बना रहा है, ये भी नब्बे डिग्री का कोण बना रहा है। तो अंगूठा, तर्जनी और मध्यिका, ये होता है अंगूठा, ये होती है तर्जनी, ये होती है मध्यिका। इन तीनों को एक दूसरे के क्या करो, लंबता। अब जैसा कि आगे दिखाया गया है आपको, ये रहा अपवर्ड डायरेक्शन में अंगूठा, ये हो गया हमारा, और ये हो गया यहां पर हमारा, ठीक है। इन सारी बातों हमेशा याद रखना, लेफ्ट हैंड उल्टा हाथ ही उपयोग करना भाई, उल्टा हाथ ही उपयोग। किसी चुंबकीय क्षेत्र में किसी धारा वाले चालक पर लगने वाले बल का मान कैसे निकालते हैं, तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल याद रखना, उल्टे हाथ का नियम याद रखना, उल्टे हाथ का। अंगूठा, तर्जनी और मध्यिका को एक दूसरे के लंबता कर लो। तो भाई इस स्थिति में अगर अंगूठा, तर्जनी और हमारा आ, क्या कहते हैं मध्यिका एक दूसरे की लंबता हो जाती है, तो इस स्थिति में जो तर्जनी होती है ना वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दिखाती है। तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दिखाती है। जो मध्य उंगली होती है ना वो धारा की दिशा को दिखाती है। तो तर्जनी क्या हो गई भाई, तर्जनी तो यहां जा रही है ना, तर्जनी क्या दिखा रही है भाई, चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र मतलब मैग्नेटिक फील्ड। उसके बाद मध्य उंगली, मध्य उंगली यहां आ रही है बाहर की तरफ, बाहर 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 की तरफ आ रही है, तो ये क्या दिखा रही है, current की दिशा को। तो भाई बल की दिशा कौन दिखाएगा, बल की दिशा दिखाएगा कौन दिखाएगा भाई, बल की दिशा दिखाएगा अंगूठा। कुछ लोग ऐसे याद रखते हैं, फादर मैग्नेटिक फील्ड का क्या हो गया भाई, मदर मैग्नेटिक फील्ड का क्या हो गया, मदर मैग्नेटिक फील्ड का हो गया मदर, और अरे यार सॉरी, मैग्नेटिक फील्ड का क्या हो गया बच्चे, मदर, और आई हो गया हमारा current, आई हो गया current. तो कुछ लोग इसे ऐसे भी याद रखते हैं कि mother sorry father mother child, इसे कुछ ऐसे भी याद है, एफ मतलब फोर्स, फोर्स मतलब बल, एफ मतलब फोर्स, फोर्स मतलब बल, बी, बी मतलब चुंबकीय क्षेत्र, इसे एम भी बोला जाता है मैग्नेटिक फील्ड, और आई मतलब current. तो कुछ लोग ऐसे फादर मदर और चाइल्ड से भी याद रखते हैं। इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, आप इसको नोट कर लो, Very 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 important concept है। किसी भी बोर्ड के हो आप, इंडिया के किसी भी बोर्ड के हो, किसी भी मीडियम के, अगर ये चीज मैं इंग्लिश मीडियम के लिए पढ़ाता ना तो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थी, कई बार एग्जाम में पूछी जा चुकी है। अब बच्चे आगे अच्छी तरह से रिप्रेजेंट किया गया, ऊपर एफ मतलब क्या हो गया बच्चे, ये दिशा हो गई बच्चे बाल बल की, ये हो गई हमारा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, ठीक है, और ये आई हो गई बच्चे विद्युत धारा की दिशा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, आप अपना हाथ मत रख देना यहाँ पर, सिर्फ डायग्राम बनाना है। आप इस डायग्राम को भी बना दोगे ना तो वो भी वैलिड हो जाएगा, इतना अच्छा हाथ तो बनेगा नहीं। अब बच्चे विद्युत मोटर, विद्युत मोटर एक ऐसा उपकरण होता है जो कि विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर काम करता है। सुनना मेरी बातों को, मैंने क्या कहा, विद्युत मोटर एक ऐसा उपकरण होता है जो कि विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर काम करता है। अब सर हमने विद्युत मोटर तो कभी देखी नहीं, मैं आपको बताऊं आपने विद्युत मोटर देखी हुई है, कहां देखी हुई है? पंखा, पंखे के अंदर लगी है ना विद्युत मोटर। अब भाई पंखे के अलावा और कहां कहां आपने विद्युत मोटर देखी हुई है? कूलर, कूलर होता है ना, उसके अंदर विद्युत मोटर लगी होती है। इसके अलावा आपने कहां कहां विद्युत मोटर देखी हुई है? मैं आपको और बताता हूं। एग्जाम्पल के लिए हमारे घरों में मसाला पीसने के लिए, घर में खाना बनता है, मसाले बनते हैं, सुगंधित मसाले होते हैं, और उन सुगंधित मसालों को पीसने के लिए मिक्सर का यूज करते हैं, वो भी लो भाई, वहां भी, ठीक है, वहां भी किसका यूज होता है? मोटर। तो हर रोटेटिंग डिवाइस क्या कहलाती है? मोटर। उसके अंदर क्या लगी होती है? मोटर। गाड़ियों में भी पहिया घूमता है तो वहां भी क्या लगी होती है? मोटर। तो मोटर क्या है? मोटर एक घूर्णन उपकरण है। क्या है? एक डिवाइस है जो घूमता है, गोल घूमता है या फिर घुमावदार चलता है। अच्छा देखो, बेसिकली मोटर को आप डिफाइन कैसे करोगे, तो ये डेफिनेशन है, ये विद्युत ऊर्जा को किसमें कन्वर्ट करता है? यांत्रिक ऊर्जा को। जैसे आपने पंखे को विद्युत ऊर्जा प्रोवाइड करी है, पंखे को क्या प्रोवाइड करी है? विद्युत ऊर्जा, बदले में वो गोल घूम के दे रहा है, तो विद्युत ऊर्जा को किसमें कन्वर्ट कर रहा है? यांत्रिक ऊर्जा में। विद्युत ऊर्जा को किसमें कन्वर्ट कर रहा है बच्चे? यांत्रिक ऊर्जा में। अच्छा, इसके अलावा उपयोग इलेक्ट्रिक पंखे, रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन, मिक्सर आदि में किया जाता है। इसका उपयोग पंखे में, रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन, मिक्सर, इन सब में किया जाता है। मोटर सामान्यतः ऐसा दिखता है, ऐसा जरूरी नहीं कि हमेशा ऐसा दिखे, और भी अलग तरीके हो सकते हैं, और भी अलग तरीके। अब बच्चे मोटर एक किस सिद्धांत पर काम करता है कि जब भी किसी आयताकार कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो उसमें से धारा प्रवाहित होती है, तो कुंडली पर बल कार्य करता है जो उसे निरंतर घुमाता रहता है। इन शॉर्ट धारा के चुंबकीय प्रभाव पर कार्य करता है भाई। कौन से प्रभाव पर? धारा के चुंबकीय प्रभाव पर। शायद मैंने सही लिखा है, धारा के चुंबकीय प्रभाव पर कार्य करता है। ठीक, मोटर धारा के चुंबकीय प्रभाव पर काम करने वाली एक इंपॉर्टेंट डिवाइस है, याद रखेंगे। और भाई देखें, बेसिकली इसके चार भाग होते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में नाम सेम होते हैं। इसके चार भाग, पहला होता है चुंबक, पहला होता है भाई चुंबक, ठीक है, देखो डायग्राम भी बना हुआ है भाई। पहला कैसा होता है? चुंबक। दूसरा भाग देखो, दूसरा भाग होता है ब्रश। दूसरा भाग क्या होता है बच्चे? ब्रश, ठीक है, दो लगे होते हैं, B one and B two, B one and B two. तीसरा भाग क्या होता है बच्चे, देखें यहां पर स्प्लिट रिंग, सर्पीवल है, क्या लगे हुए हैं बच्चे यहां पर? स्प्लिट रिंग, ठीक है। इंग्लिश और हिंदी दोनों में नाम एक ही होते हैं, तो इसीलिए मैं भाई अंग्रेजी भी लिख दे रहा हूं, दैट इज स्प्लिट रिंग। और चौथा भाग होता है, देखो भाई ध्यान से, पहला तो हो गया हमारा स्प्लिट रिंग, दूसरा हो गया ब्रश, तीसरा हो गया चुंबक, चौथा ये एबीसीडी दिख रहा है ना, इसे बोलते हैं कुंडली।
ठीक है, कुंडली कैसे बनाई जाती है? एक नर्म लोहे या एल्यूमिनियम का टुकड़ा लो, उस पर कॉपर का बहुत सारा वायर लपेट दो, ये एक्ट करेगा किसकी तरह, किसकी तरह। अब बच्चे चुंबकीय क्षेत्र का मान, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा नॉर्थ से लेकर साउथ की तरफ, जैसी धारा प्रवाहित होगी ना तो इस पर कुछ ना कुछ बल लगने लगेगा, जिस बल की वजह से ये क्या होने लगेगी, रोटेट होने लगेगी मोटर। आगे भाई हम कॉमर्शियल यूज के लिए मोटर का उपयोग करते हैं, बहुत सारे कॉमर्शियल यूज के लिए मोटर का उपयोग करते हैं, तो वहां तो बहुत पावरफुल मोटर लगी होती है, जोर का झटका बिल्कुल जोरों से लगा, और ऐसी पावरफुल मोटर कहां से लाएं? तो हम इस मोटर को और ज्यादा स्ट्रांग बनाते हैं। इस मोटर को और ज्यादा स्ट्रांग बनाने के लिए अभी तो आपने यहाँ पर नॉर्थ साउथ नाम का एक स्थायी चुंबक लगाया है, अब यहाँ पर एक विद्युत चुंबक का प्रयोग कर लो तो चुंबकत्व ज्यादा हो जाएगा। उसके अलावा ये जो हमारा कुंडली है ना, उसमें टर्न टर्न टर्नों की संख्या को अधिक कर दो, जितने ज्यादा हम फेरे बढ़ाएंगे उतना ज्यादा चुंबकीय क्षेत्र माना जाएगा। अच्छा देखो, उसके अलावा इस कोर, इस कुंडली के कोर को हम नरम लोहे का बना दें, सॉफ्ट आयरन का बना दें, तो भी हमारा काम हो सकता है। तो यही ये बात थी मोटर के बारे में। अब गैल्वेनोमीटर, ये एक बहुत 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 बहुत, इसके बाद हम धारा के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सी बात है बच्चे, याद रखना कि भाई गैल्वेनोमीटर क्या होता है, गैल्वेनोमीटर क्या होता है। तो भाई देखो, किसी भी उपकरण में, किसी भी विद्युत परिपथ में आप इस तरह का एक डायग्राम देखते हो। कभी-कभी आपको ऐसा डायग्राम भी दिखाई देता है जिसके बीच में लिखा हुआ है, जिसके बीच में क्या लिखा हुआ है, जी। ये होता है गैल्वेनोमीटर। ये क्या होता है बच्चे, गैल् अभी गैल्वेनोमीटर है क्या? सर आप पहले अमीटर पढ़ा चुके हो, अमीटर विद्युत धारा को नापता है। आप पहले वोल्टमीटर पढ़ा चुके हो, किसको नापता है वोल्टमीटर? याद करो, याद करो, दो बिंदुओं के मध्य विभवांतर को। अब ये गैल्वेनोमीटर क्या है? तो गैल्वेनोमीटर एक ऐसी डिवाइस होती है जो कि पता लगाता है कि भाई किसी भी चालक में से धारा प्रवाहित हो रही है या नहीं। तो भाई देखो, ये गैल्वेनोमीटर एक ऐसा होगा जो सर्किट में धारा की उपस्थिति को कम को पता करता है। <laughs> वो जाती है भाई गलती, तो वो पता करता है। गैल्वेनोमीटर एक ऐसा उपकरण है जो किसी सर्किट में से धारा के धारा के प्रवाह को पता लगता है। सामान्यतः परिपथ में से जब धारा प्रवाहित नहीं होती ना तो ये जीरो। आप लैब में देखना आपको ऐसा दिखाई देता है गैल्वेनोमीटर। जब धारा प्रवाहित नहीं होती ना तो क्या कैसा होता है, जीरो। अब भाई ये तार है, ये तार से मैंने गैल्वेनोमीटर जोड़ दिया, मुझे क्या पता किस दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है। अब मुझे धारा का ही नहीं पता तो धारा की दिशा क्या पता होगा। तो गैल्वेनोमीटर धारा की दिशा भी बताता है साथ ही साथ। गैल्वेनोमीटर क्या बताता है बच्चे, धारा की दिशा ही साथ ही साथ बताता है। तो भाई इसे परिपथ में जी द्वारा निरूपित किया जाता है। तो गैल्वेनोमीटर आपके लिए दो काम करता है, कौन कौन से? एक तो एक तो विद्युत धारा का पता लगा के बताता है, दूसरा धारा की दिशा भी हमें पता लगा के बताता है। अब भाई ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या है? बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है भाई। तो बच्चों विद्युत चुंबकीय प्रेरण एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो कि आने वाले क्वेश्चंस को बहुत इजी वे में सॉल्व कराएगा। तो भाई पहले समझेंगे, पहले सुनेंगे, पहले सोचेंगे, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। अब भाई सबसे पहले इसे समझने के लिए मैं कुछ तरीके अपनाता हूं, मैं कुछ तरीके अपनाता हूं। अब भाई सुना, विद्युत चुंबकीय प्रेरण होता क्या है, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, जिसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं बच्चे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अब पहले सुनेंगे, अब सुनना ध्यान से भाई, पहले अब भाई 1820, लगभग 1820, अराउंड 1820 का ये एग्जैक्ट तारीख डेट तो मुझे भी नहीं पता भाई, 1820 के आसपास की बात है। जब किसी चालक में से धारा प्रवाहित होती है तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र का मान बन जाता है, इसे बोला जाता है धारा का चुंबकीय प्रभाव। धारा का चुंबकीय प्रभाव याद है, करीबन इसके 11 साल बाद, करीबन इसके 11 साल बाद 1831 में माइकल फैराडे ने सोचा, नाम तो सुना ही होगा, माइकल फैराडे ने सोचा कि सुनना मेरे शब्दों को, कि जब भी किसी चालक में से धारा प्रवाहित होती है तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र बन जाता है। मतलब विद्युत धारा किसका कारण है? विद्युत धारा चुंबकीय क्षेत्र का कारण है। तो क्यों ना चुंबकीय क्षेत्र से विद्युत धारा बनाई जाए। सुना, उन्होंने क्या कहा कि जब भी किसी चालक में से धारा प्रवाहित होती है तो उसके चारों ओर क्या बन जाता है? चुंबकीय क्षेत्र। तो क्यों ना चुंबकीय क्षेत्र से क्या बनाई जाए? धारा। तो इस प्रभाव को क्या कहते हैं बच्चे? विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। तो बच्चे मान लिया, उन्होंने मान लिया क्या, ये तो प्रैक्टिकल किया था भाई, उन्होंने क्या ली? कुंडली, एक कुंडली ली भाई, इसका नाम लिख के बताना मुझे, और उन्होंने जोड़ दिया इसके साथ गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर क्या काम करता है आपको पता है। अब इस गैल्वेनोमीटर के पास एक चुंबक को लेकर आए, एक चुंबक को लेकर आए और इस चुंबक को कभी आगे कभी पीछे कभी आगे कभी पीछे लेकर गए। तो इस स्थिति में ये जो गैल्वेनोमीटर है ना, ये अपने पॉइंटर को ऐसे ऐसे रोटेट करता है। ये गैल्वेनोमीटर अपने पॉइंटर को ऐसे ऐसे रोटेट करता है और ये अपने पॉइंटर को ऐसे ऐसे रोटेट कब करता है? जब इसमें से क्या धारा प्रवाहित होती है? विद्युत धारा। तो इससे क्या सिद्ध होता है कि जब भी किसी कुंडली या विद्युत चालक तार के पास हम किसी चुंबकीय क्षेत्र, किसी चुंबक को इस तरह से रोटेट करते हैं, चुंबक को सापेक्षिक गति कराते हैं, तो इस स्थिति में गैल्वेनोमीटर में से धारा प्रवाहित होती है। वो गैल्वेनोमीटर तो हमें गैल्वेनोमीटर तो सिद्ध करके दिखा रहा है कि धारा प्रवाहित हो रही है या नहीं। बोलो क्लियर। इस घटना को कहते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण। विद्युत धारा का बन जाना चुंबकीय क्षेत्र से विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहलाता है। अंग्रेजी में कहा जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अंग्रेजी में से कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। इसी वजह से मैं इसे लिखता हूं ईएमआई, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। बोलो क्लियर। तो भाई चुंबकीय क्षेत्र से विद्युत का बनना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कहलाता है। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट भाई। अब यहां से कहानी शुरू होती है। ये माइकल फैराडे ने खोजा था। अब भाई इस खोज ने हमारे घरों में विद्युत जनरेटर बनाने की बनाने की भाई सपने दिखा दिए कि अब हम विद्युत धारा को बना लेंगे, अब हम विद्युत धारा को बना लेंगे और जनरेटर बना देंगे। अब प्रेरित धारा क्या होती है भाई, ये तो आप समझकर आ चुके हैं कि हम ये सारी बातें मैं बता चुका हूं कि भाई अब देखें विद्युत धारा क्या होती है। विद्युत धारा, प्रेरित विद्युत धारा, जब वे विद्युत चुंबकीय प्रेरण होता है और इस स्थिति में जो धारा बनती है ना उसे बोलते हैं प्रेरित धारा। तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण में उत्पन्न होने वाली धारा को क्या कहा जाता है बच्चे? प्रेरित धारा। तो प्रेरित धारा का मान जब अधिकतम होता है, जब जब कोल कोल ही थोड़ा सा, जब गति चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के समकोण पर होती है, मतलब 90 डिग्री पर, जब चुंबकीय क्षेत्र और चालक की जो धारा की चालक है वो चुंबकीय क्षेत्र और धारा एक दूसरे के समकोण पर होती है, तो उस स्थिति पर प्रेरित धारा का मान क्या होता है? अधिकतम। अब देखो ये उदाहरण दिए हुए हैं भाई, ये लगा हुआ है गैल्वेनोमीटर अब जैसे ही आप चुंबक को अंदर की तरफ ले जाओगे तो गैल्वेनोमीटर एक दिशा में घूमने लगेगा, लेकिन अब आप चुंबक को बाहर की तरफ लाओगे तो गैल्वेनोमीटर दूसरी दिशा की तरफ घूमने लगेगा। सिद्ध क्या होता है कि जब एक दिशा में आप मूवमेंट कराते हो, एक दिशा में जब आप गति कराते हो तो धारा भी एक दिशा में प्रवाहित होती है, लेकिन अगर आप गति की दिशा बदल देते हो तो धारा की दिशा भी बदल जाती है। कौन सी धारा? प्रेरित धारा। सेम टू सेम यहाँ है, जब आप इसे एक दिशा में ले जाओगे ना धारा की दिशा बदल जाती है, जब आप इसे दूसरी दिशा में लाओगे तो धारा की दिशा बदल जाएगी। सबूत कौन देगा? गवाह कौन देगा? गैल्वेनोमीटर। सबूत और गवाह कौन इकट्ठे करके बैठा हुआ है? गैल्वेनोमीटर। अब आगे भाई, अब बात ही आती है कि भाई धारा तो बन गई, धारा की दिशा कौन बताएगा? धारा की दिशा होती है ना धनात्मक से ऋणात्मक की ओर, तो धारा की दिशा कौन बना, कौन सी धारा की दिशा? प्रेरित धारा की दिशा। तो प्रेरित धारा की दिशा निकालने के लिए अभी हम लेफ्ट हैंड पहले यूज कर रहे थे, किसके लिए कर रहे थे कमेंट में बताना। अब हम राइट हैंड का यूज करेंगे, फ्लेमिंग का राइट हैंड का रूल। तो ये रहा राइट हैंड, याद करो अंगूठा, तर्जनी और मध्यिका, याद करो हम पहले पढ़ चुके हैं, अंगूठा, तर्जनी और मध्यिका। क्या? अंगूठा, तर्जनी और मध्यिका, इन तीनों को इस तरह से रखो कि एक तीनों एक दूसरे के लंब बताओ। तीनों यहां से भी 90 डिग्री बना रहे हैं, यहां से भी 90 डिग्री, और यहां से देखोगे तो भी 90 डिग्री बना रहे हैं। तो अंगूठा, तर्जनी और मध्यिका को इस तरह से रखो कि भाई वो एक दूसरे के साथ कितने डिग्री का कोण बना है, 90 डिग्री का, जैसे ये दिया। अब फ्लेमिंग के राइट हैंड का रूल, फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम उपयोग क्यों किया जाता है? इसका उपयोग किया जाता है प्रेरित धारा का मान निकालने के लिए। कैसे? ये अपवर्ड डायरेक्शन में अंगूठा, इस डायरेक्शन में तर्जनी और इस डायरेक्शन में, अरे मेरी उंगली फंस गई, इस डायरेक्शन में क्या निकालेंगे हम, इस डायरेक्शन में याद कर लो भाई, तर्जनी, अंगूठा और मध्यिका। तो भाई इस स्थिति में, इस स्थिति में, इस स्थिति में ये जो हमारी तर्जनी है ना, ये किस दिशा को प्रदर्शित करेगी? चुंबकीय क्षेत्र। अंगूठा किसको दिशा को? बल को। तो इंड्यूस current मतलब प्रेरित धारा हमारी मध्यिका प्रदर्शित करेगी। तो भाई देखो कैसे, अगर मैं ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ बल की दिशा, मतलब उस चुंबकीय बल की दिशा है ना, बल की दिशा, उसके बाद चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, ये रही चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, ये रही फील्ड की फोर्स, अब फिर फो ये एफ, और ये हो गई हमारी current की दिशा। तो ये हो गई हमारी current की दिशा। तो कैसे याद रखोगे? Father mother child, father mother child, father mother child, father mother child, हो गया याद इजीली वे। तो भाई हमारा अंगूठा चालक की गति की दिशा को बताएगा, जिस दिशा में चालक को हम रोटेट करा रहे हैं, और तर्जनी उंगली दिखाएगी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, ठीक है, और इस स्थिति में मध्य उंगली दिखाएगी प्रेरित प्रेरित धारा की दिशा को। और चीजें समझने के लिए एक बार इस उदाहरण को सॉल्व करके देखें, एक बार इस उदाहरण को, ये भाई ऊपर की तरफ जा रहा है, ये भाई ऊपर की तरफ जा रहा है, तो भाई अंगूठे की दिशा में ऊपर की तरफ चालक के मोशन की दिशा, चालक की गति की दिशा, ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, उंगली चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, और मध्यिका क्या दिखाएगी? धारा की दिशा। तो ये लो भाई, ये आ गई हमारी धारा की दिशा, धारा की दिशा। ये लो सबूत आपके सामने है, सबूत आपके सामने, डिंग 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 डिंग, आ गई ना सबूत दिशा। याद करो भाई ये सारी चीजें, ओपी कॉन्सेप्ट है भाई, बहुत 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 इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट, अलग अलग बोर्ड इसे कई बार अलग अलग तरीके से पूछ चुके हैं। आप इंडिया के किसी बोर्ड को इस क्वेश्चन से कहीं ना कहीं डील करोगे, इस क्वेश्चन से कहीं ना कहीं डील करोगे। तो प्रेरित धारा की दिशा के बारे में समझ आ गया होगा आपको। अब भाई ये देख लो, मान लो इसकी दिशा नीचे है, ट्राई करके देखो, ट्राई करो भाई, कोशिश भी तो करो, कोशिश भी तो करो, कोशिश भी तो करो। हाँ, राइट हैंड रूल लगाओगे, सीधे हाथ का नियम। आगे समझते हैं बच्चे, अब तुलना बाएं हाथ और दाएं हाथ के नियम। अब लेफ्ट हैंड रूल से हम क्या निकालते हैं, याद करो, किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखे हुए धारावाही चालक पर लगने वाले बल का मान लेफ्ट हैंड राइट हैंड से प्रेरित धारा का मान निकालते हैं। तो वैसे तुलना के बारे में और आगे डिटेल में दिया हुआ है। तो दिशा ज्ञात करने के लिए उपयोग किया जाता है, ठीक है, ये अंगूठे का नियम चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को ज्ञात करने के लिए उपयोग किया जाता है। और फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम उपयोग किया जाता है किसी भी कंडक्टर के बल की दिशा की गति को निकालने के लिए, और फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम प्रेरित धारा की दिशा को निकालने के लिए उपयोग किया जाता है। अब बच्चे दाहिने हाथ का नियम मैग्नेटिक क्षेत्र की दिशा को निकालने के लिए करा जाता है। इसके अलावा ये बल की दिशा को और ये प्रेरित धारा की दिशा को निर्धारित करने के लिए निकाला जाता है। अब बच्चे देखें, इसमें हमारी उंगलियों का कर्ल, हमारी उंगलियों का जो झुकाव होता है वो दिखाता है किसको, चुंबकीय क्षेत्र को दिखाता है। फ्लेमिंग के बाएं, ये जो हमारे बाएं हाथ का नियम है ना, ये क्या दिखाता है, याद करो, याद करो भाई, मैं ही बता रहा हूं, आप भी तो याद करो। फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम कुछ कुछ दिखाता है, कमेंट में आंसर करो। और दाएं हाथ का नियम विद्युत चुंबकीय प्रेरण के लिए उपयोग किया जाता है, क्या निकालता है भाई। दो सेकंड के लिए पॉज करो, दो सेकंड के लिए पॉज करो, पॉज करके आंसर देने की कोशिश करो। बच्चे देखो, लिखा हुआ तो सब पढ़ लेते हैं भाई, लिखा हुआ तो सब पढ़, समझ भी समझ लेंगे, लेकिन हम उसे प्रैक्टिस तो करें। आपको प्रैक्टिस शीट दी जाती है, वैसे आपको प्रोवाइड की जाती है, लेकिन कोशिश करा करो कि आप खुद भी कुछ चीज़ों को सॉल्व करो। अब भाई डायरेक्ट current और ऑल्टरनेटिंग current, ये इंपॉर्टेंट है। कई बच्चे पूछते हैं कि सर डायरेक्ट current क्या होता है, ऑल्टरनेटिंग current क्या होता है। मैं आपको समझाता हूं डायरेक्ट current क्या होता है। डायरेक्ट current जब धारा की दिशा एक होती है ना तो उससे डायरेक्ट current बोला जाता है। जब भी धारा की दिशा क्या होती है, एक होती है, इसे डीसी या डीसी से लिखा जाता है। अब बच्चे ये थोड़ी सी प्रॉब्लम है ध्रुवीयता, ठीक है, समझ लोगे आप लोग। तो भाई जहां पर धारा की दिशा सकारात्मक और नकारात्मक होती है, तय की जाती है किससे। अब बच्चे समझना ध्यान से, एक हमें एग्जाम्पल से समझेंगे। प्रत्यावर्ती धारा आ गई यहाँ पर। अब भाई मान लो, मान लो एक धारावाही चालक है, इसमें से धारा की दिशा है ए से लेकर बी तक, और जब भी हम सेल जोड़ते हैं, जब भी हम क्या जोड़ते हैं, सेल या बैटरी, तो इस स्थिति में जो धारा होती है वो धारा कहलाती है डीसी। वो धारा क्या कहलाती है बच्चे, डीसी। वो धारा क्या कहलाती है बच्चे, डीसी। तो जब भी किसी चालक में से, जब भी किसी चालक में से धारा प्रवाहित होती है ए से लेकर बी, एक दिशा में धारा प्रवाहित होगी, तो हम क्या बोलेंगे बच्चे, डीसी। हम इसे क्या बोलेंगे बच्चे, डायरेक्ट current. इसे हिंदी में बोला जाता है दिष्ट धारा। हिंदी में क्या बोला जाता है बच्चे, दिष्ट धारा। मैं लिख देता हूं इसके बारे में, इट इज कॉल्ड दिष्ट धारा। क्या कहते हैं बच्चे इसे, दिष्ट धारा। तो जब भी धारा की दिशा एक होती है तो दैट इज कॉल्ड दिष्ट धारा। आगे समझे, अब प्रत्यावर्ती धारा क्या होती है? अब भाई प्रत्यावर्ती धारा एक ऐसी धारा होती है जिसमें दिशा का मान तुरंत बदलता रहता है। हाँ, यहाँ पर बना हुआ है आगे डायग्राम। तो भाई कैसे बदलता है? मानो एक चालक तार है, इसमें से पहले धारा इस दिशा में गई, फिर धारा इस दिशा में गई, पहले धारा इस दिशा में गई, फिर धारा इस दिशा में गई, पहले धारा इस दिशा में गई, फिर धारा इस दिशा में गई, पहले धारा इस दिशा में गई, फिर धारा इस दिशा में गई। तो प्रत्यावर्ती धारा एक ऐसी धारा होती है जिसमें दिशा का मान कंटिन्यू बदलता रहता है, जिसमें दिशा का मान हर सेकंड बदलता है। कितना बदलता है, कहां बदलता है, बताता हूं मैं अभी आपको, ठीक है। तो प्रत्यावर्ती धारा समय के साथ अंतराल में दिशा को उलट देती है। प्रत्यावर्ती धारा समय के साथ अंतराल के आधार पर दिशा को क्या कर देती है, उलट। इसे एसी, इसे एसी या फिर स्मॉल से भी लिख सकते हो आप एसी। अच्छा दिख रहा है, थोड़ा सा डल दिख रहा है, इसको रफ करके सीधा बना देता हूं भाई। इसे आप एसी भी लिख सकते हो या फिर ए से, छोटे या बड़े दोनों अक्षर का उपयोग कर सकते हो। इसमें क्या होता है बच्चे, ध्रुवीयता कंटिन्यू बदलती रहती है, सकारात्मक और नकारात्मक तय नहीं हो सकती कि धनात्मक दिशा में धारा प्रवाहित हो, ऋणात्मक, ये कंटिन्यू बदलती रहती है बच्चे, है ना। अब बच्चे इसका उपयोग धारा के बहुत, वही अब क्या होता है, अब हमारे पास जब डायरेक्ट current था तो एसी current की जरूरत क्यों पड़ी, जब हमारे पास दिश्त धारा थी तो प्रत्यावर्ती धारा की जरूरत क्यों पड़ी? तो भाई दिश्त धारा से प्रत्यावर्ती धारा की जरूरत, क्योंकि प्रत्यावर्ती धारा लंबी दूरी तय करने में बहुत आसान होती है। प्रत्यावर्ती धारा मतलब ऑल्टरनेटिंग current, मतलब एसी जो होती है ना, वो लंबी दूरी तय करने के लिए बहुत ज्यादा सुगम होती है, क्योंकि दिश्त धारा में ऊर्जा का लॉस बहुत ज्यादा होता है, एनर्जी के लॉस बहुत ज्यादा होते हैं। तो एनर्जी के लॉस को मिनिमाइज करने के लिए हमने एक नई धारा का निर्माण किया जिसका नाम होता है प्रत्यावर्ती धारा एसी। क्योंकि भाई देखें इसका जो बहुत लंबी दूरी तक संचारित करने में उपयोग किया जाता है। भारत में अधिकांश पावर स्टेशन एसी धारा उत्पन्न करते हैं। हमारे भारत में अधिकांश पावर स्टेशन कौन सी धारा प्रवाहित करते हैं, कौन सी धारा उत्पन्न करते हैं, एसी धारा। अब बच्चे दिश्त धारा की दिशा एक होती है। दिश्त धारा की दिशा ये भाई धनात्मक से ऋणात्मक की तरफ होगी, ये गलत बना हुआ है, ये इस दिशा में जाएगा। विद्युत धारा की दिशा क्या होगी, इस दिशा में जाएगा। बैटरी उल्टी लगी हुई है यहाँ पर, तो यहाँ पर इस दिशा में धारा आएगी, इस दिशा में जाएगी। अब प्रत्यावर्ती धारा कभी इस दिशा में आ जाएगी, कभी इस दिशा में आ जाएगी, क्योंकि दिश्त धारा की दिशा फिक्स होती है और प्रत्यावर्ती धारा की दिशा परिवर्तित होती रहती है प्रति सेकंड। अब एक सेकंड में कितनी बार बदलती है, 50 बार धनात्मक और 50 बार ऋणात्मक। मतलब एक सेकंड में कितने चक्कर लगा लेती है भाई ये, 100 चक्कर। तो एक सेकंड में टोटल कितने चक्कर लगा लेती है, 100 चक्कर। तो भाई यहां से क्या पता चलता कि हमारे घरों में सामान्यतः एसी की सप्लाई होती है, सामान्यतः एसी की सप्लाई होती है जिसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है, जिसकी जो आवृत्ति होती है। अब भाई आप सोचिए कि आवृत्ति क्या होता है, एक सेकंड में जितने चक्कर लगाती है ना, एक सेकंड में प्रत्यावर्ती धारा का जो ग्राफ होता है कुछ ऐसा बनता है, धनात्मक और ऋणात्मक, ये पूरा एक चक्कर कहलाता है। अब पूरा एक चक्कर कहलाएगा, एक सेकंड में 50 से 60 चक्कर लगाती है, 50 से 60, तो वो उसकी हो गई आवृत्ति। तो एक सेकंड में कुल दोलनों की संख्या, एक सेकंड में नंबर ऑफ वाइब्रेशन कहलाता है आवृत्ति। जितने भी चक्कर ये पूरा लगाएगी उसे बोलेंगे आवृत्ति। तो प्रत्यावर्ती धारा की जो आवृत्ति होती है 50 से 60, 50 से 60 हर्ट्ज के आसपास होती है। बोलो क्लियर, आ गई बातें सारी समझ को आगे भाई।
ये भाई प्रत्यावर्ती धारा के बारे में और हम दिष्ट धारा के बारे में, प्रत्यक्ष धारा, इसको मैं दिष्ट धारा कर दूं भाई ज्यादा अच्छा लगेगा, इसको मैं डायरेक्ट current कर दूं, इसको मैं डायरेक्ट current कर दूं, हिंदी में बोलते हैं इसको दिष्ट धारा के बारे में। तो भाई इसमें धारा केवल एक ही दिशा में प्रवाहित होती है, धारा केवल एक ही दिशा में, इसमें धारा के में हर समय अंतराल के साथ बदलती रहती है दिशा। अब भाई इसकी ध्रुवीयता हमेशा फिक्स रहती है, प्लस से माइनस, इसकी ध्रुवीयता हमेशा बदलती रहती है, प्लस से माइनस, माइनस प्लस, मतलब पोलैरिटी चेंज होती रहती है, कभी प्लस माइनस हो जाता है, कभी माइनस प्लस हो जाता है। इसमें कोई आवर्ती नहीं होती, ये एक इस आवर्ती से चलता है, लेकिन इसमें आवर्ती होती है। सामान्यतः 50 से 60 हर्ट्ज होती है, सामान्यतः पचास, 50 से 60। अधिक जानकारी के लिए एक मिनट पीछे जाकर और ज्यादा अच्छे से समझें क्यों होती है, कैसे होती है। परिमाण, इसका परिमाण भाई हमेशा कांस्टेंट रहता है, इसका परिमाण का जो घटक होता है हमेशा नियत रहता है, परिमाण का जो घटक होता है हमेशा कैसा रहता है, नियत, लेकिन इसका परिमाण सदैव बदलता रहता है, कभी धनात्मक कभी ऋणात्मक। इसका उपयोग टीवी में इस्तेमाल किया जाता है और बच्चे ये इसके बारे में अभी स्प्लिट रिंग का उपयोग करके किया जाता है। आगे अब जनरेटर में, कंप्यूटरेटर में, कम्यूटेटर में, कम्यूटेटर में उपयोग किया जाता है, जनरेटर में कम्यूटेटर का उपयोग किया जाता है और इसको बनाने के लिए स्प्लिट रिंग। आगे और सारी बातें समझेंगे। अब भाई हमारे भारत देश में एसी की आवृत्ति कितनी होती है? हमारे भारत देश में पचास, 50 आवृत्ति पर घुमाया जाता है, 50 क्रांतियों की आवृत्ति पर घुमाया जाता है। इस क्रांति मतलब इस क्रांति का मतलब अब लड़ाई नहीं कर रहे हैं हमें, इस क्रांति का मतलब कोई नहीं, इसका मतलब एक चक्कर, एक रेवोल्यूशन में, रेवोल्यूशन, एक रेवोल्यूशन, एक चक्कर में सकारात्मक से ऋणात्मक और फिर ऋणात्मक से नकारात्मक की दिशा बदलती रहती है। मतलब सकारात्मक मतलब पॉजिटिव से नेगेटिव और फिर नेगेटिव से पॉजिटिव। क्रांति का मतलब कोई संघर्ष या क्रांति नहीं कर रहे हैं भाई हम। तो भाई कुल मिलाकर एक सेकंड में कितने चक्कर? 100 बार, 50 धनात्मक और 50 ऋणात्मक। अच्छा, इससे हमें क्या पता चला कि दिशा बदल रही है हर एक बटा सौ सेकंड में। तो हर एक बटा सौ सेकंड में दिशा बदलती रहती है, हर एक बटा सौ। हमारी आंखों में इतनी, इतनी क्षमता ही नहीं होती कि वो इसको कैच कर पाए, इतनी हमारे, इतनी हमारी क्षमता ही नहीं होती, इस वजह से हम कैच नहीं कर पाते। अब हमारे घरों में जो सामान्यतः उपयोग किए जाने वाले टेलीविजन, रेडियो, ये सारे के सारे होते हैं ना, ये डीसी पर काम करते हैं। ये किस पर काम है? डिपेंड करता है कंडीशन पर। हमारे घरों में एसी की सप्लाई होती है, एसी को डीसी में बदलने के लिए अलग अलग डिवाइसेस का यूज किया जाता है, हम पढ़ेंगे आगे, ठीक है। आगे समझे भाई, जनरेटर क्या है? जनरेटर एक ऐसी डिवाइस होती है जो कि विद्युत धारा का उत्पन्न करती है। जनरेटर इस, ये कुछ ऐसा दिखता है, जनरेटर एक ऐसी डिवाइस होती है जो कि विद्युत धारा का उत्पन्न करती है। जनरेटर का दूसरा नाम ले दो भाई, सर जनरेटर का दूसरा नाम ले दो सर, जनरेटर का दूसरा नाम होता है डायनेमो। जनरेटर का दूसरा नाम क्या होता है? डायनेमो। तो भाई जनरेटर एक ऐसी, आ, ऐसी मशीन होती है जो कि विद्युत धारा को उत्पन्न करने के काम आती है। ये किस प्रिंसिपल पर काम करता है? ये प्रिंसिपल पर काम करता है, मैं लिख देता हूं, इसका सिद्धांत क्या है? विद्युत चुंबकीय प्रेरण। इसका सिद्धांत क्या है भाई? विद्युत चुंबकीय प्रेरण। तो धारा के चुंबकीय प्रभाव पर काम करता है और उसका सिद्धांत होता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण। तो इलेक्ट्रो, ये डायनेमो के रूप में भी जाना जाता है। ये एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करती है। ये मोटर का उल्टा है। मोटर का क्या है? उल्टा। मोटर क्या करती है? याद करो, मोटर क्या करती थी भाई? भाई भाई याद तो आ रहा है, यांत्रिक ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है। लेकिन डायनेमो क्या करता है? उसका उल्टा, यांत्रिक ऊर्जा को किसमें कन्वर्ट करता है? विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। सामान्यतः यांत्रिक ऊर्जा आमतौर पर भाप टरबाइन, गैस टरबाइन और पवन टरबाइन के द्वारा प्रदान की जाती है और विद्युत जनरेटर में लगभग विद्युत बिजली प्रदान करती है जो कि हमारे घरों में पहुंचा दी जाती है विद्युत ग्रिड की सहायता से। अब भाई कैसे दिखता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण में? सबसे पहला विद्युत चुंबकीय जनरेटर 1831 में बनाया गया था। किसने? हमारे सर माइकल फैराडे ने। इन्होंने ही विद्युत चुंबकीय प्रेरण बताया था और उसी सिद्धांत पर काम करता है विद्युत चुंबकीय जनरेटर। क्या भाग होते हैं? पहला भाग होता है दंड चुंबक। पहला भाग क्या होता है? दंड चुंबक। दूसरा भाग क्या होता है? ब्रश। तीसरा भाग होता है रिंग्स। तीसरा भाग वलय कहते हैं इन्हें। क्या कहते हैं? वलय। दो होते हैं वलय, आर वन are to. Brushes कितने होते हैं? दो होते हैं, B one and B two. उसके अलावा ये आर्मेचर, आर्मेचर और कुंडल के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। अब भाई जनरेटर दो टाइप के होते हैं, एक जनरेटर होता है एसी जनरेटर, एक जनरेटर होता है डीसी जनरेटर। बच्चे देखें, स्प्लिट रिंग यूज किया जाता है इलेक्ट्रॉनिक जनरेटर में, या फिर आ, क्या यूज किया जाता है, स्प्लिट रिंग या फिर रिंग का यूज किया जाता है। तो इस बेसिस पर जनरेटर एसी और डीसी, ये प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष जनरेटर को हम बोलेंगे डीसी जनरेटर। ठीक है, क्या बोलेंगे भाई इसे? डीसी जनरेटर। ठीक है, और प्रत्यावर्ती जनरेटर को हम बोलेंगे भाई एसी जनरेटर। तो भाई ये भी क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को किसमें, विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर रहा है, लेकिन कौन सी, कौन सी भाई, डीसी विद्युत ऊर्जा में डायरेक्ट। और ये भी क्या कर रहा है, यांत्रिक ऊर्जा को परिवर्तित कर रहा है प्रत्यावर्ती धारा में। ठीक है, अच्छा देखो, इसमें कुंडली के प्रत्येक आधे गुण में धारा अपनी दिशा को उलट देता है। कुंडली के धारा, इसमें ये थोड़ा सा करेक्शन है, ये मत नोट करना भाई, ये थोड़ा सा करेक्शन है। इसमें धारा की दिशा डीसी वाला, इसमें धारा की दिशा क्या होगी, नियत होगी, धारा की दिशा एक दिशा में धारा, लेकिन यहां पर धारा की दिशा हर पल बदलती रहेगी, धारा की दिशा हर पल बदल। इसमें दो स्लिप रिंग का उपयोग किया जाता है, इसमें दो, ये भी थोड़ा सा करेक्शन है भाई, इसमें स्लिप रिंग का यूज किया जाता है, इसमें कम्यूटेटर का यूज किया जाता है, इसमें स्लिप रिंग का उपयोग किया जाता है, इसमें कम्यूटेटर का उपयोग किया जाता है। डायग्राम में बना हुआ सारी बातें। अब भाई सुने, ये देखो एसी जनरेटर में स्लिप रिंग और डीसी जनरेटर में कम्यूटेटर का यूज किया जाता है, सारी बातें आपको बता दी गई हैं। अब भाई हमारे घरों में इलेक्ट्रॉनिक सर्किट का उपयोग, ये बहुत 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 भाई हम इसके बेसिस पर एग्जाम में क्वेश्चन देख रहे हैं, इसके बेसिस पर एग्जाम में क्वेश्चन आप किसी भी बोर्ड के हो, ऑल ओवर इंडिया, आप किसी भी MP board, UP board, CG board, जो एचपी बोर्ड ले लो, सीजी बोर्ड, जो भी लेना चाहो, उनमें इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हमारे घरों में इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होते हैं, हमारे घरों में सर्किट होते हैं, उन सर्किट में वायरिंग की जाती है, उन सर्किट में वायरिंग। भाई ये ट्यूब, मैं आप मुझे देख पा रहे हो, सामने कैमरा लगा हुआ, ऊपर लाइट लगी हुई, नीचे लाइट लगी हुई है, कंप्यूटर चल रहा है, स्क्रीन चल रही है, ये पीछे बोर्ड चल रहा है, ये सारे के सारे बिजली की खपत तो कर रहे हैं। अब बिजली की खपत करने के लिए चारों ओर बिजली के तार का जाल बिछा होता है हमारे घरों में।
जैसे टीवी चलती है, फ्रिज चलती है, पंखे चलते हैं, कूलर चलते हैं, एसी चलता है, जनरेटर, गीजर चलता है, ये सारे की सारी इनको चलाने के लिए हमें क्या बनाना पड़ता है, सर्किट। तो हमारे घरों के सारे इलेक्ट्रॉनिक सर्किट, हमारे घरों में इलेक्ट्रॉनिक सर्किट जो होते हैं ना, उनको चलाने के लिए, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस चलाने के लिए हम इलेक्ट्रॉनिक सर्किट बनाते हैं, घरेलू इलेक्ट्रॉनिक सर्किट। तो भाई देखो, सबसे पहले इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन से विद्युत उत्पन्न की जाती है, जो कि घरों में बिजली की आपूर्ति करते हैं। कौन करते हैं भाई? Power station. अब भाई बिजली के खंभे नहीं होंगे, या तो फिर भूमिगत केबल से करेंगे, या तो फिर बिजली के खंभे, नहीं तो भूमिगत। अब बिजली का तार मुख्य आपूर्ति के माध्यम से हमारे घरों तक पहुंचती है। अब भाई बिजली के जो तार होते हैं ना, उसकी सहायता से पहुंचती है। अब बिजली के तार आप सामान्यतः दो रंग के देखोगे, एक देखोगे सामान्यतः नॉर्मल, ये रूल नहीं है, नॉर्मल भाई सामान्यतः एक होता है लाइव वायर और एक होता है न्यूट्रल वायर। ये इंग्लिश में बोलेंगे भाई इसे, इसे लाइव वायर ही बोलेंगे। लाइव वायर पर लाल रंग का होता है और धारा इसी से आती है, धारा इसी से आती है। और भाई न्यूट्रल वायर ये काले रंग का होता है सामान्यतः, ठीक है। सामान्यतः हमारे घरों में जो सप्लाई होती है वो होती है 220 वोल्ट की। ये डिपेंड करता है, डिपेंड करता है भाई किस तरह की आपको सप्लाई की जरूरत है उसके बेसिस पर। सामान्यतः बात है ये, ये सामान्यतः बात है भाई, सामान्यतः जनरली बात है ये, ठीक। तो दो तरह के वायर होते हैं, एक लाल कलर का दैट इज लाइव वायर, और एक होता है न्यूट्रल वायर, ये ब्लैक कलर का होता है। अब अच्छा सुनिए, कैसे इस डायग्राम को डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट, घरेलू विद्युत उपकरण कैसे काम करते हैं भाई। सबसे पहले ये यहां से धारा आ रही है लाइव वायर से, कहां से आ रही है? जहां से पावर स्टेशन है, जहां से विद्युत धारा बन रही है। तारों का जाल बिछा हुआ है, तारों के जाल से क्या हो रही है? विद्युत धारा आ रही है। विद्युत धारा आती है, जाती है, जाती है। सबसे पहले इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के पास जाती है। इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड बिजली के खंभे की हेल्प से हमारे घरों तक बिजली पहुंचाता है। बिजली के खंभे से हमारे घरों में एक मीटर लगा होता है, जो मीटर नाप कर बताता है भाई ये मीटर नहीं होगा तो वो हमसे पैसे कैसे लेंगे। पैसे लेने के लिए मीटर, तुमने कितनी बिजली जलाई, कितनी यूनिट जली, उस यूनिट को काउंट करने के लिए मीटर लगा होता है। उसके बाद यहां पर आ जाओ, ये मेन स्विच सप्लाई सबके यहाँ होती है। मेन स्विच सप्लाई में एमसीबी लगे होते हैं, कटआउट लगे होते हैं, इसके अलावा फ्यूज लगा होता है ये। अब इसके बाद ये सॉकेट्स इस टाइप के होते हैं। ये सॉकेट, सर आपने सॉकेट के एक लाल रंग और एक काले रंग, एक लाल रंग और एक काले रंग, एक लाल रंग और काले रंग के बारे में बता दिया। हमारे घरों में तो तीन वाला सॉकेट लगा हुआ है। मैं आपको बताऊं, जैसे कि ये देखो, ये तो दो वाला है, ये तो दो वाला है भाई, इसमें तो दो है, है ना, इसमें दो है। अगर आप देखना इसके आसपास कुछ कुछ ऐसे स्विचेस होते हैं, मेरे पास कुछ है नहीं, नहीं तो बताता, जिसमें एक और ऊपर से लगा होता है, एक और ऐसा थोड़ा सा बड़ा होता है, थोड़ा सा बाहर होता है। हाँ ये रखा हुआ है मेरे पास, मिल गया, like this like this like this, ऐसा होता है, दिख रहा होगा ऐसा तीन स्विच वाला। तो एक हो गया लाइव वायर, एक हो गया लाइव वायर, एक हो गया न्यूट्रल वायर, और ये ऊपर वाला देखो साइज बड़ा है, ये होता है अर्थ वायर। ये क्या होता है बच्चे? Earth wire. अर्थ वायर का क्या उपयोग होता है? जैसे कि ये बोर्ड लगा हुआ, ये भी इलेक्ट्रिसिटी पे काम कर रहा है, तो भाई इससे मुझे current ना लग जाए, तो इस current से बचाने के लिए इसका जो संबंध है ना, इसका संबंध कर दिया जाता है भूमिगत करके, इसका संबंध कर दिया जाता है भूमिगत करके, ताकि जितनी भी एनर्जी वेस्ट हो रही है ना, जितनी भी एनर्जी लीकेज हो रहा है, वो घुमाकर कहाँ घूम बचा दिया जाए, अर्थ के अंदर। अब भाई ये सामान्यतः अर्थ वायर जो होता है ग्रीन कलर का होता है। क्यों लगाया जाता है? ताकि current के झटके से बचा जा सके, जोर का झटका जोर से ना लगे, इसीलिए। तो भाई देखें, घरेलू उपकरण में तीन तरह के तार, ये पृथ्वी तार, इसे भूमिगत तार भी बोलते हैं, अर्थ वायर, लाइव वायर और तटस्थ तार, that is called neutral wire. ठीक है, इसे क्या बोला जाता है भाई? न्यूट्रल वायर, लाइव वायर या फिर न्यूट्रल वायर। ठीक है भाई, देखें पृथ्वी जो अर्थ का तार होता है ना, वो हमेशा हरे, अर्थिंग भी बोलते हैं इसे, अर्थिंग, अर्थिंग का जो तार होता है हमेशा हरे रंग का होता है। ठीक है, तो ये भाई बेसिकली इसका जो उपयोग होता है, इसका सुरक्षा उद्देश्य होते हैं। इससे हम क्या चाहते हैं, इससे हम चाहते हैं कि हमें current ना लगे, तो सुरक्षा के उद्देश्यों के लिए घर के पास पृथ्वी से रखी धातु की प्लेटों से जुड़ा हुआ होता है। ये सभी उपकरणों में होता है, सामान्यतः सभी उपकरणों में लगा होता है और ये सुरक्षा प्रदान करने के लिए लगाया जाता है, जिससे कि जितना भी current है ना, वो current कहाँ पहुंच जाए, लीक होने की स्थिति में धरती के पास पहुंचा जाए। तो शरीर में चार्ज का रिसाव होने पर झटके को रोकने से मदद किया जाता है। लाइव तार, ये भाई यही तो है भाई मेन काम तो हमारा लाइव तार ही कर रहा है। लाइव तार नहीं होगा ना तो current भी फ्लो नहीं होगा। उसके बाद न्यूट्रल तार, न्यूट्रल तार जो होता है एक नेगेटिव होता है। न्यूट्रल तार क्या होता है कि नेगेटिव। ये लाइव तार न्यूट्रल तार के बीच संभवतः 220 वोल्ट का अंतर होता है, इसके बारे में बता चुका हूं मैं। अब भाई समझे हम, ये तीन सॉकेट वाला स्विच, ऊपर वाला हमेशा, ऊपर वाला हमेशा ग्रीन कलर का होता है, हरे रंग का। अब आप बोले होगे सर मैंने आपको दिखाया था ये ऐसा था ना, अब आप सोचे होगे भाई अच्छा ऊपर ज्यादा नहीं, ये ऊपर वाला बड़ा बना हुआ है, बड़ा क्यों बना हुआ है? ताकि ये जल्दी कनेक्ट हो जाए, ताकि ये सॉकेट में डालते से ही कनेक्ट हो जाए। जैसे ही ये सॉकेट में जैसे ही डालेंगे तो सबसे पहले किसका कनेक्शन हो, अर्थ का। कि अगर हम न्यूट्रल या फेस, फेस या न्यूट्रल के कनेक्शन में आते हैं तो इस कंडीशन में ये फ्यूज जो हरी, इस कंडीशन में ये जो अर्थिंग वायर है ऑलरेडी कनेक्ट हो गया। ऑलरेडी जैसे ही कनेक्ट हुआ ना तो इन केस current लीक होता है तो जमीन में पहुंच जाए, ताकि ये लाइव वायर से हमें current ना लगे। जितने भी स्विच होते हैं लाइव वायर पे लगते हैं भाई, जितने भी स्विच होते हैं कौन से वायर पे लगते हैं, लाइव वायर पे रखते हैं। तो भाई लाइव तार लाल रंग का होता है, न्यूट्रल तार काले रंग का होता है, अर्थ तार हरे रंग का होता है। ठीक है, आगे भाई देखें अर्थ वायर क्या होता है, तो मैं इसके बारे में बता चुका हूं कि अर्थ वायर हमारे विद्युत परिपथ में एक तीसरे तरह का तार होता है जिसमें से कोई धारा प्रवाहित नहीं होती। इसमें से धारा तब प्रवाहित होती है जब current लीक होता है। current लीक होता है तो हमें लग सकता है भाई, हमें लग सकता है तो ओम भट स्वाहा हो जाएगा। इसलिए इसे बचाने के लिए हम लाइव वायर, इसे बचाने के लिए हम किसी भी एपरेटस के बाहरी हिस्से से क्या जोड़ देते हैं, भूमिगत तार, जिसे अर्थिंग तार भी बोलते हैं। इसका कनेक्शन डायरेक्टली अर्थ के अंदर होता है। इन केस current लीक होता है तो सारा का सारा विद्युत धारा कहां पहुंच जाए, अर्थ के अंदर, क्योंकि विद्युत धारा आप जितनी दे दो ना अर्थ के अंदर, अर्थ को कोई फर्क नहीं पड़ता। तो याद रखें ये इसका आंसर लिखा हुआ है, ओपी कॉन्सेप्ट है, कई अलग अलग बोर्ड में पूछा जा चुका है। अब भाई समझे ओवरलोडिंग। अब आपके घरों में एक limited amount of current flow होता है, एक लिमिटेड अमाउंट ऑफ current की सप्लाई होती है, लेकिन अगर आप बहुत सारे अपरेटस घर में लगा लो तो उस कंडीशन में ओवरलोडिंग हो जाती है। उस कंडीशन में क्या हो जाती है, ओवरलोडिंग। तो भाई जब वोल्टेज में बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, या फिर लाइव वायर और न्यूट्रल वायर को जोड़ दो, लाइव वायर और न्यूट्रल वायर को जोड़ दो, लाइव वायर से current आ रहा है, न्यूट्रल वायर से जा रहा है, तो इतनी तेजी से current फ्लो होने लगता है कि इतनी तेजी से current फ्लो होने लगता है कि भाई ओवर हो जाता है वो। तो इस स्थिति में शॉर्ट सर्किट हो जाता है। तो इस स्थिति में शॉर्ट सर्किट हो जाता है। इस स्थिति में तारों का अधिक गर्म हो जाता है और सर्किट और उपकरण में से नुकसान हो सकता है। भाई बहुत सारे स्विच लगा दो, बहुत सारे बोर्ड में लगा दो, तो भाई जितनी इसकी वैल्यू है, जितनी इसकी जिस एबिलिटी है, उतना ही अपने में से current फ्लो करेगा ना। ज़्यादा current फ्लो कर देगा तो दिक्कत हो जाएगी भाई, ठीक है। ज़्यादा current फ्लो करेगा तो ज़्यादा ऊष्मीय प्रभाव बनेगा, ऊष्मीय प्रभाव बनेगा तो तार टूट जाएगा। अब भाई इसका एक फ़ायदा हम आगे देखेंगे, पहले शॉर्ट सर्किट समझ लें। शॉर्ट सर्किट क्या होता है? जब न्यूट्रल वायर और लाइव वायर एक दूसरे के संपर्क में आ जाते हैं ना, तो अचानक current बढ़ जाता है। न्यूट्रल वायर और लाइव वायर एक दूसरे के संपर्क में आ जाते हैं ना, तो अचानक current बढ़ जाता है, तो क्या होता है? Short circuit. तो क्या होता है बच्चे? Short circuit. तो जब न्यूट्रल वायर और लाइव वायर एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में आ जाता है तो इस स्थिति में शॉर्ट सर्किट होता है। तो इससे बचाने के लिए हम कुछ कुछ बातें सीखने वाले हैं। तो इस स्थिति में स्पार्किंग हो जाती है, आग हो जाती है, क्योंकि बच्चे बहुत अधिक धारा प्रवाहित होने लगती है, बहुत अधिक धारा। जब किसी चालक में, जब किसी परिपथ में ये रहा न्यूट्रल वायर और ये लाइव वायर एक दूसरे के संबंध में आ जाता है, तो इस स्थिति में बहुत अधिक धारा प्रवाहित होती है। बहुत अधिक धारा प्रवाहित होने की वजह से वहां पर जितने भी परिपथ हैं ऊष्मीय प्रभाव के कारण वो टूट जाते हैं। इस घटना को शॉर्ट सर्किट कहा जाता है। बोलो चमका भाई, कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है तो मैं इसे लेकर आया हूं सजाकर। अब भाई इलेक्ट्रॉनिक फ्यूज, अब ओवरलोडिंग हो गई भाई, ये देखो ओवरलोडिंग की वजह से हमारे उपकरण खराब हो सकते हैं, शॉर्ट सर्किट की वजह से हमारे उपकरण खराब हो सकते हैं। तो इससे बचने के लिए क्या करें? तो इससे बचने के लिए हम यूज करते हैं फ्यूज का। इससे बचने के लिए हम किसका यूज करते हैं बच्चे? फ्यूज का। तो फ्यूज एक सुरक्षा उपकरण है। फ्यूज का है बच्चे एक सुरक्षा उपकरण है जिसका उपयोग सर्किट में ओवरलोडिंग और शॉर्ट सर्किट के कारण उत्पन्न होने वाले नुकसान से बचने के लिए किया जाता है। भाई बहुत ज्यादा current फ्लो हो गया, बहुत ज़्यादा current क्या हो गया, फ्लो हो गया। बहुत ज़्यादा current फ्लो होने की वजह से हमारे उपकरण खराब हो गए। अब इन उपकरणों को खराब होने से कौन बचाता है? फ्यूज तार, फ्यूज वायर। मान लो ये रहा एक फ्यूज तार, मान लो भाई, मान लो फ्यूज तार जो होता है ना उसका गलनांक बहुत कम होता है, बहुत जल्दी गल जाता है। तो भाई इसमें से धारा प्रवाहित हो रही है, अभी ये कनेक्टेड है, इसमें से क्या हो रही है, धारा प्रवाहित हो रही है अभी कनेक्ट। अब भाई इसमें से एक फिक्स धारा के बाद ज़्यादा धारा प्रवाहित होने लगी तो इसमें ऊष्मीय प्रभाव ये गर्म करने लगे, अपने आप को गर्म करने लगा और गर्म करते से ये टूट जाता है। एक हद होती है इसके गलनांक की, उससे अधिक धारा प्रवाहित होने पर इसका गलनांक लिमिटेड हो जाता है और समझ गए ये टूट जाता है। तो अधिक धारा प्रवाहित होने की स्थिति में इस धारा के ऊष्मीय प्रवाह की जो क्षमता होती है, क्षमता से अधिक धारा प्रवाहित कर लेता है और ये गल जाता है, इसकी वजह से ये टूट जाता है। टूट जाता है तो परिपथ में से धारा प्रवाहित नहीं होती, परिपथ में से जब धारा प्रवाहित नहीं होती ना, तो आप समझ गए होंगे हमारे के सारे के सारे जो ऑपरेटर्स है खराब होने से क्या हो जाते हैं, बच जाते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक फ्यूज ओवरलोडिंग या शॉर्ट सर्किट के कारण खराब होने से हमारे उपकरणों को बचाता है। भाई सामान्यतः फ्यूज का उपयोग किया जाता है इस तरह के कटआउट से, ठीक है। आप देखें आपके घरों में इस तरह का एक कटआउट बना होगा भाई, ये कॉन्टैक्ट्स होते हैं, इन्हीं में से धारा प्रवाहित होती है। इनके बीच में ये देखो एक तार लगा हुआ है, ये होता है फ्यूज तार। इसका गलनांक कम होता है भाई, इसका गलनांक कम होता है भाई, गलनांक बहुत कम होता है, ठीक है। अब आप साइड से देखोगे ना तो फ्यूज वायर ऐसा दिखता है। कॉमनली नहीं, कॉमनली का हमेशा ही आपको लाइव वायर से कनेक्ट करना है, हमेशा फ्यूज को कौन से वायर से कनेक्ट करना है भाई, लाइव वायर से ही। क्यों कनेक्ट करना है? क्योंकि मुख्य धारा का घटक कौन सा है, लाइव वायर, ठीक है। आगे अब एमसीबी। अब भाई हम सर्किट तोड़ने के लिए सर, लघु परिपथ की स्थिति में, शॉर्ट सर्किट की स्थिति में सर्किट को तोड़ने के लिए हमारे पास ऑलरेडी फ्यूज उपलब्ध था, लेकिन फ्यूज अगर टूट गया तो उसको लगाना, उसको बहुत सारी दिक्कतें होती हैं। तो इन सारी दिक्कतों को दूर करने के लिए हम फ्यूज की जगह किसका यूज करते हैं, एमसीबी का। किसका यूज करते हैं बच्चे, एमसीबी का। मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, हिंदी में बोलते हैं इसे मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। क्या बोलते हैं बच्चे, इंग्लिश में बोलते हैं, मैंने हिंदी में बोल दिया बच्चे, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। क्या बोलते हैं इसे, miniature circuit breaker. Miniature circuit breaker भाई जो फ्यूज है ना उसका बड़ा भाई है। फ्यूज का क्या बड़ा भाई, फ्यूज दिक्कतें दे रहा था, फ्यूज कह रहा था मैं टूट जाऊं तो मुझे फिर से जोड़ो और लगाओ निकालो। अब ये एमसीबी कहता है कि अगर भाई दिक्कत होती है तो मैं अपने स्विच को डिप कर लूंगा, मैं अपने स्विच को बंद कर लूंगा। जैसे स्विच को बंद करूंगा तो परिपथ में से धारा के प्रवाह को रोक लूंगा। जब मुझे चालू करना हो ना तो स्विच को उठा दो, कितना आसान है। लेकिन फ्यूज कहता है पहले मुझे निकालो, फिर तार जोड़ो, फिर तार जोड़ो, फिर लगाओ, तो दिक्कत होती है भाई। तो भाई फ्यूज के साथ समस्या है कि जब भी ओवरलोडिंग बढ़ती है तो फ्यूज तार पिघल जाता है और सर्किट को चालू करने के लिए इसे बदलना पड़ता है। तो इस समस्या को लघु सर्किट ब्रेकर से दूर किया जाता है, जो आजकल घरों में या हर जगह यूज किया जाता है। एमसीबी स्विच से जो ओवरलोड है शॉर्ट सर्किट पर संचालित रूप से बंद हो जाते हैं। सर्किट में समस्या को हल करने के लिए सिर्फ स्विच को ऑन कर दो, काम खत्म। स्विच को ऑन कर दो, काम खत्म। भाई इसका उपयोग कहाँ किया जाता है? आपके घरों में हंड्रेड परसेंट लगा होगा, हंड्रेड परसेंट लगा होगा। आप देखें एमसीबी के कई फायदे हैं, जैसे कि तुलना में अधिक current प्रवाहित होता है और एमसीबी ज्यादा संवेदनशील होता है। एमसीबी ज्यादा समय, भाई एमसीबी के मामले में विद्युत सर्किट के दोषपूर्ण क्षेत्र को आसानी से पहचाना। भाई अलग अलग रूम के लिए एमसीबी अलग अलग होती है, अलग अलग रूम के लिए अलग अलग। तो जिस रूम में शॉर्ट सर्किट होगा ना, एमसीबी उसी रूम की बंद होगी, तो आपको पता चल गया कि भाई उस रूम की दिक्कत है, धारा के प्रवाह में उस रूम में शॉर्ट सर्किट हो रहा है या फिर उस रूम में ओवरलोडिंग हो, तो आप उस रूम की current सप्लाई को सही कर सकते हो। और भाई लेकिन फ्यूज के मामले में सारी की सारी की पावर सप्लाई का एक ही फ्यूज होता है, तो आपको अलग अलग तरीके से चेक करना पड़ता है, तो वहां दिक्कत हो जाती है। तो भाई एमसीबी पुनः प्रायोज्य है, आप उसको कुछ नहीं करना, स्विच ऊपर उठाना है, चालू हो गया। फ्यूज में थोड़ी दिक्कत होती है। आगे देखें भाई एमसीबी और फ्यूज के बीच अंतर, तो ये पुरानी तकनीक है, ये एक नई, आप फ्यूज बहुत पहले यूज किया जाता था, एमसीबी एक नई तकनीक है, इसका उपयोग आजकल नहीं किया जाता, इसका उपयोग आजकल ये पुनः उपयोग नहीं किया जाता जा सकता और ये पुनः उपयोग किया जा सकता, इसका उपयोग अब बहुत जगह नहीं किया जाता, इसका उपयोग बहुत जगह, इसका उपयोग घरों में किया जाता है। अब ऐसे देखें ये हीटिंग के सिद्धांत पर काम करता है, विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर काम करता है, और ये विद्युत ये विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर काम करता है। कौन से प्रभाव पर भाई? ये विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर काम करता है। याद रखेंगे ये कम, ये चुंबकीय के, ये थोड़ी सी ये हीटिंग के सिद्धांत पर, ये चुंबकीय के सिद्धांत पर कार्य करता है। ये थोड़ी सी, ये विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर कार्य करता है, ठीक है, याद रखेंगे, थोड़ी सी टाइपिंग एरर है बच्चे। आगे अब ये question, homework question, homework question भाई, इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद आप मुझे आंसर देंगे कमेंट में। तो इसी के साथ आज की क्लास को ख़त्म करते हैं बच्चों। मैं उम्मीद करता हूं, मैं आशा करता हूं आपको मेरी क्लास में बहुत मज़ा आया होगा बच्चों। तो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में with full energy and enthusiasm के साथ। ओ भाई, अच्छी तरह से क्लास को देखना, कम से कम दो बार क्लास को रिव्यू करना, आराम से। देखने का मतलब देखना नहीं, इसके नोट्स बनाना, इसको समझना, और कोई दिक्कत हो तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए बच्चों टाटा बाय बाय, शब्बा खैर, अच्छे से पढ़ाई करना, एग्जाम बहुत पास है। मिलते हैं अपन नेक्स्ट क्लास में। टाटा बच्चों, बाय बाय मेरे प्यारे बच्चों, मिलते हैं अपन।